नमस्कार, welcome to all of study91 official YouTube channel. My name is Shivanand Dubey और आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं परसेंटेज का पार्ट 4। इसके पहले आप लोग को बार बार रिकॉल कर रहे हैं, यानी कन्वर्जन के क्वेश्चंस, कंपैरिजन के क्वेश्चंस और डेटा कैसे आप लोग इंक्रीज एंड डिक्रीज करोगे। नेक्स्ट कैसे आप लोग जो है, मान लीजिए कोई रेक्टेंगल की बात करें या इनकम एक्सपेंडिचर वाले क्वेश्चंस, यानी कैसे वैल्यू को आपस में कनेक्ट करें, वो सारे डिस्कस कर चुके हैं। तो चलिए आज हम लोग कुछ बेहतरीन क्वेश्चंस करेंगे, कैसे हम लोग डेटा को लेट करते हैं, यानी 100 के फॉर्म में, रेशियो के फॉर्म में कैसे हम रिलेट करते हैं। ओके, तो चलिए आइए हम लोग डिस्कस करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। <clears throat> Okay, हाँ, सर को आप लोग बहुत अच्छे से जानते होंगे और सर का हिंदी का बैच भी लॉन्च हो गया है, तो प्लीज़ जिनको ज्वाइन करना है वो बिल्कुल ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए हम लोग क्वेश्चन पे आते हैं। आज का क्वेश्चन क्या है, देखिए स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा। सबसे पहले ध्यान दीजिए, अभी तक हमने सारे कॉन्सेप्ट्स पिछले लास्ट 3 क्लासेस में डिस्कस कर चुके हैं। अब आप लोग पहले समझिएगा, जब भी आप लोग कोई चीज लेट करोगे, यानी लेट करने का मतलब जैसे पहले आप लोग क्या मानते थे, एक्स मानते थे, अब हम लोग क्या करेंगे, एक्स के जगह पर जो एक्स मान अभी भी मानते आ रहे हैं और उनको कंफर्ट होता कि हम एक्स ही मानेंगे, तो फिलहाल कोशिश करिएगा एक्स मत मानिएगा, एक्स के जगह पर 100x मानेगा। किन के लिए हम बात कर रहे हैं, जो एक्स मानते थे और मानते अभी भी हैं, कोई भी क्वेश्चन लेट करना हो तो वो इसके प्लेस पर 100x मानेंगे, तो यकीन से करिएगा कि क्वेश्चंस बहुत आसान हो जाएंगे। और जो मॉडर्न अप्रोच है, आप लोग क्वेश्चंस को या तो परसेंटेज के फॉर्म में सॉल्व करते हो और या तो रेशियो के। तो हम लोग कोशिश करेंगे ज़्यादातर क्वेश्चन परसेंटेज पढ़ रहे हैं तो 100% के फॉर्म में डेटा को लेट करेंगे। अच्छा, जो और थोड़ा सा जो है जिनकी प्रैक्टिस अच्छी हो गई है वो इसी को रेशियो के फॉर्म में, यानी 100% की वैल्यू रेशियो में कितना होगा, 1 के फॉर्म में। यानी अगर रेशियो में लेट करना होगा तो 1 लेट करोगे और परसेंटेज में लेट करना होगा तो 100% लेट करोगे। बहुत सारे वेरिएबल हो सकते हैं, जैसे अभी हमने डिस्कस किया था मार्क्स वाले क्वेश्चंस सारे आप लोग परसेंटेज में डिस्कस कर रहे थे। और जिनको एक्स की आदत होगी वो 100x late कर लेंगे। तीनों तरीका है लेट करने का। ध्यान दीजिएगा, 100% कब आप लोग लेट करते हो ये भी समझना है। जब भी डेटा में हमें वेरिएशन 20% दिया हो, 40% दिया हो, 80% दिया हो, ऐसे वैल्यू दिए हो, यानी नंबर के फॉर्म में हमें परसेंटेज गिवन होगा, तो हमेशा हम क्या करेंगे, ये परसेंटेज को 100 के फॉर्म में लेट करेंगे। ध्यान समझिएगा, 100 कब लेट करेंगे, यानी वो किसी फॉर्म में हो सकता है, हम मार्क्स की बात करें, नंबर्स की बात करें, इनकम की बात करें, यानी उसकी बात कर रहे हैं। सेकंड ध्यान देंगे, 1 कब लेट करेंगे, 1 हमेशा लेट करेंगे जब ऐसे दिया होगा 16 whole 2/3 percentage given हो, 33.33% गिवन हो, या 25, मतलब इसी के साथ कोई भी वैल्यू दिया हो, यानी ये वाली वैल्यू सारे हम रेशियो से तो करते ही करते हैं, और जो है लेकिन ये वाले अगर वैल्यू दिया होगा तो डेफिनेट हम रेशियो से करते हैं। तो ये आप लोगों को समझना है। तो चलिए हर एक क्वेश्चन में अप्रोच अलग अलग होंगे। अप्रोच अलग करने का मतलब लेट करने का तरीका अलग होगा, जो आप लोगों को इजी लगेगा वो लेट करेंगे। चलिए प्लीज Read question carefully, question को ध्यान से समझिएगा। और ये सब क्वेश्चन जो लेट करने वाले हैं यानी परसेंटेज को पार्ट में डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है, बहुत आसान होते हैं। जैसे ये क्वेश्चन दिया है कि रमन अपनी इनकम का, ध्यान दीजिएगा, रमन अपनी मासिक आय का, नहीं इनकम का ना, Raman spend 20% of his monthly income on food. पहले क्वेश्चन ध्यान से पढ़िए। रमन अपनी इनकम का 20% किस पर, चाहे इसको पढ़िए चाहे हिंदी में इंग्लिश में, 20% भोजन पर, 35% पर एक बेटी और एक बेटे पर 3 रेशियो के 4 के रेशियो के अनुपात में खर्च करता है। यानी 20% फूड पर खर्च किया और अपनी इनकम का 35% उसने एजुकेशन पर, वो भी किस रेशियो में, 3 रेशियो के 4 में, एक डॉटर और एक सन पर एक्सपेंड किया। ध्यान से पढ़िए question. And 28% expend on shopping, 28% shopping पर खर्च किया। Remaining he saves, if he saves 13,600 in a month, find the annual expenditure on education of his daughter. ध्यान दीजिएगा, ये कह रहा है कि रमन की मंथली इनकम जो भी थी उस मंथली इनकम को पार्ट में डिवाइड कर रहा है। कैसे? मंथली इनकम का 20% फूड पर, 35 एजुकेशन पर, वो भी जो एजुकेशन पर खर्च किया डॉटर और सन पर रेशियो में रिलेट कर दिया गया है, 28 खरीदारी पर। कितना आसान सा क्वेश्चन है। अच्छा, इसमें जब ऐसे सिंपल क्वेश्चंस होंगे आप लोग 100 लेट कर लोगे तो भी टफ नहीं होगा ना, यानी 100% मान लेंगे, जिनको लेट करना होगा 100x मान लो। पहले समझने के लिए डेटा हम लिख रहे हैं। अगर हमने उसकी टोटल मंथली इनकम यानी टोटल आय, उसकी मंथली इनकम हमने मासिक आय लेट कर लिया 100 रुपए। अब करा कि 100 रुपए में 100 का 20% 20% होता है, और आप लोगों को पहले हम लोग बता चुके हैं, तो हम डिस्कस कर चुके हैं 100 क्यों लेट कर रहे हैं, क्योंकि 100 का 20% निकालना आसान है, 100 का 40% फाइंड करना आसान है, इसलिए 100 लेट कर रहे हैं। यानी 100 का 20% यानी 20 रुपए फूड पर एक्सपेंड करता है, ये समझिएगा, क्लियर है। अच्छा, फिर कह रहा 35% एजुकेशन पर, तो 100 का 35 एजुकेशन पर, और आप लोग ये भी करें एजुकेशन पर जो स्पेंड किया वो भी 3:4 के रेशियो में डॉटर और सन पर। क्लियर है, ये डॉटर पर ये सन पर। तो अगर हम बोल दें, मान लीजिए ऐसे समझिए 35 रुपए, 35 रुपए एक व्यक्ति अपने डॉटर और सन में डिवाइड करता है 3:4 के रेशियो में, तो बताइए डॉटर को कितना दिया और सन को कितना दिया, रिलेट कर सकते हो भाई। 35 को डिवाइड भी कर सकते हो, बना सकते हो। तो 35 3 + 4 7, तो 7 की वैल्यू कितना है, 7 की वैल्यू 35 है, और 1 रेशियो की वैल्यू 5 हुआ, तो 5 3 जा 15 और 5 4 जा 20। यानी हम ये बोल सकते हैं कि जो 35 रुपए है वो 3 रेशियो के 4 के रेशियो में 15 और 20 रुपए, यानी 15 अपने डॉटर को और 20 रुपए 20 रुपए अपने सन को दिया। समझ में आ रहा होगा। अच्छा, आगे पढ़िए।
ये करा 28% टोटल इनकम का उसने शॉपिंग पर स्पेंड किया ना, यानी हाँ शॉपिंग दिया है खरीदारी पर। अब 100 का 28 28 ये शॉपिंग यानी खरीदारी पर खर्च किया। अब रिमेनिंग ही सेव्स, तो आप लोग बताओ अगर उसके पास 100 रुपए हैं, 20 रुपए उसने किस पर खर्च कर दिया, उसने भोजन पर खर्च किया, 35 एजुकेशन पर खर्च किया, और वह बोला गया है 35 एजुकेशन पर खर्च किया, और यह बोला गया 28 खरीदारी पर खर्च किया, बाकी वह बचा लिया। तो जोड़ लो यहाँ 20 35 65, हाँ नहीं 55, 55 प्लस 28 कितना 83, यानी 83 खर्च कर दिया है, तो 83 इसमें से लेस कर दोगे, इसका मतलब 17% बचाएगा महीने में, और दिया गया है। और उसकी मासिक बचत कितना 13,600 रुपये है, ये दिया है गया ना, यानी मंथ में 13,600 बचाता है। तो आप लोगों को फाइंड क्या करना है, फाइंड करना annual expenditure of education of daughter. ये सारी चीजें मंथली की बात की जा रही है। एक व्यक्ति का मंथली इनकम का हर अलग अलग पार्ट पे एक्सपेंडिचर दिया गया है, और मंथली सेविंग्स आप लोग वैल्यू के फॉर्म में दिया है, एनुअल एक्सपेंडिचर की बात कर रहा है। देखिए मंथली हम लोग डॉटर के एजुकेशन पर निकाल लें, यानी एक महीने पर डॉटर के एजुकेशन पर कितना खर्च किया, अगर हमें ये पता हो जाए तो एनुअल तो फाइंड ही कर सकते हैं, बिल्कुल निकाल सकते हो आप लोग। देखिए यहाँ सेविंग 17% है, 17 की वैल्यू 13,600, तो 1% की वैल्यू कितना हुआ, तो 13,600 डिवाइड बाई यहाँ 17, तो 17 8 136 यानी 800 रुपये, तो 800 हुआ 1% की वैल्यू। तो सबके लिए सही हो, अगर आप लोग उसको उसका मंथली इनकम निकालना है तो 100 की वैल्यू, यानी आप लोग 800 को 100 से गुणा कर दो यानी 80,000। अगर फूड पर निकालना है तो 800 को 20 से गुणा कर दो। अगर एजुकेशन पर टोटल डॉटर और सन को मिलाकर निकालना 35 से मल्टीप्लाई कर दो, और अगर डॉटर को निकालना है तो 15, सन को निकालना भी, सबके लिए सही है ना। तो फिलहाल हमें क्या फाइंड करना, डॉटर की एनुअल एक्सपेंडिचर। तो मंथली तो क्लियर है, मंथली 15 है, तो 15 इंटू 800, 15 8 120 हो गया ना, यानी 12,000 रुपये। हम ये कंफर्म हुआ कि वो डॉटर के एजुकेशन पर 12,000 एक मंथ में खर्च करता है। अच्छा आप लोग बताओ, अगर एक मंथ में उसने 12,000 खर्च किया तो एक ईयर में कितना, 1 ईयर इक्वल टू 12 मंथ्स, ये हमें बचपन में ही सिखाया जाता होगा। मल्टीप्लाई कर दो, जब एक महीने में 12,000 रुपए तो एक साल में कितने, 12,000 इंटू कितना 12 कर दोगे, यानी 1,44,000 रुपए उसने क्या किया, एक साल में खर्च किया अपने डॉटर की एजुकेशन पर, यानी option number B is the correct answer. Question आप लोग समझ में आ रहा होगा। देखिए इतना लिखना नहीं था ये क्वेश्चन, अब आप लोग यहाँ लिखने के बाद समझ में आ रहा है, इतना करने की जरूरत ही नहीं थी, ऐसे समझ जाते अच्छा 100 उसकी इनकम थी, 20 उसने खर्च किया फूड पर, नहीं कोई मतलब नहीं है। उसने डॉटर के एजुकेशन पर 35 खर्च किया, 28 किस पर उसने खर्च किया शॉपिंग पर, रिमेनिंग सेव 17 सेव किया, तो डायरेक्ट समझते 17 की वैल्यू 13,800, 13,600, तो एक की वैल्यू कितना हुआ कंफर्म 800 हुआ। अब हमें एजुकेशन पर 35, 35 को 3 और 4 में, यानी डॉटर वाला पार्ट 15 15 की वैल्यू कितना हुआ, यानी 12,000 रुपए। तो 12,000 एक महीने में, तो ईयर में कितने, 12 इंटू 1200, 12,000 यानी कितना, 1,44,000। तो ये पूरा लिखना नहीं था, अगर आप लोग समझ जाओगे बहुत आसान हो जाएगा। देखो ऐसे बहुत बार क्वेश्चन आएंगे, जैसे बोल दिया जाए इसी पर बेस, वो नहीं लिखवा रहे हैं, ओरल बता सकते हो। जैसे हम बोल दें कि एक लाइब्रेरी में 60% बुक्स हिंदी में है, ध्यान समझिएगा, 60% हिंदी में है, 25% बुक इंग्लिश में है, रिमेनिंग फ्रेंच में है। क्लियर? 60% हिंदी में, 25% किसमें, इंग्लिश में, और रिमेनिंग फ्रेंच में है। तो अगर बोल दिया जाए नंबर ऑफ फ्रेंच बुक कर दिया है कि 3000 है, तो बताइए टोटल बुक, तो ओरल माइंड में कर लोगे। अच्छा जनरल डिस्ट्रीब्यूशन है तो 100 का 60% हिंदी, 100 का 25 किसमें, इंग्लिश में, तो 60 प्लस 25 कितना, 85 हुआ, बचा कितना 15%, 15% यानी फ्रेंच में होगा, 15% की वैल्यू 3000 हुआ, एक की वैल्यू कितना हुआ 200 हुआ, तो सॉल्व करना 15 दूना 30 यानी 200 हुआ, तो 100 की वैल्यू, इसका मतलब नंबर ऑफ बुक्स कितनी हो जाएगी, ओरली आप लोग 20,000 निकाल सकते हो। क्लियर है? तो ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस बनेंगे। अभी हम लोग एक क्वेश्चन का बेसिक कॉन्सेप्ट डिस्कस कर रहे हैं जिसके थ्रू बहुत सारे क्वेश्चंस कनेक्ट हो सकते हैं। चलिए इसको देखिएगा, ये दूसरे टाइप का हो गया, ध्यान से पढ़िएगा, ये रिमेनिंग वाला केस भी इसमें आ गया है। हाँ ओके, हाँ try to solve, read question carefully. देखिए क्या रहा है कि एक आदमी ने अपनी कुल आय का 20% अपनी पत्नी को, शेष आय का 37.5 अपने बेटे को, शेष आय का 40% अपने बेटी को और 25% अपनी बहन को दे दिया। शेष वह बचाता है। यदि वह 14,000 रुपए बचाता है तो उसकी कुल आय बताइए। देखिए हम इसको दोनों तरीके सॉल्व करेंगे, रेशियो से भी परसेंटेज से भी। क्यों? क्योंकि जहां भी ध्यान समझिएगा, जहां भी रिमेनिंग का केस आ जाए और जहां कहीं भी 37.5 यूज हो या 16 whole 2/3 use हो, तो वो रेशियो से डेफिनेट आसान होगा, परसेंटेज से समझने के लिए इजी होता है। लेकिन हमेशा सबसे परसेंटेज का लोएस्ट फॉर्म क्या है, रेशियो है, रेशियो से ज्यादा आसान होगा। क्वेश्चन पहले समझिए, समझ में आ गया होगा। एक व्यक्ति अपनी इनकम का 20% किसको दे दिया, अपने वाइफ को दे दिया, ठीक है। 37.5% रिमेनिंग, 20% दे दिया, जो बचा, ठीक है, मान लो 100 रुपए था, 20 दे दिया, 80 बचा, जो बचा उसका जो है 37.5 अपने सन को दे दिया, बिल्कुल वेरी गुड। अब कहा कि अब जो बचा 40% remaining income to his daughter and 25 sister, अब जो बचा उसका 40% अपने डॉटर को और 25 सिस्टर को दिया, remaining he saves. If he saves 14,000 find their income. पहले हम लोग 100 से कर रहे हैं और फिर रेशियो से देखो बहुत आसान हो जाएगा। 100 से कैसे करोगे, लेट करोगे, उसकी टोटल इनकम मान लीजिए 100 रुपए, जिनको डाउट होगा वो 100x मान लेंगे तो भी सही है ना।
अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन कह रहा है कि अपनी टोटल इनकम का 20% वाइफ को, तो आप लोग बताओ 100 का 20% कितना हुआ, 20 रुपए हुआ, बिल्कुल सही है, 20 रुपए अपने वाइफ को दे दिया। ओके, अच्छा अब आप लोग बताओ 80 रुपए बचा ना, 80 रुपए बचा हुआ है। अब कह रहा है कि 100 टोटल है, 20 दे दिया, 80 बचा। 80 का आप लोग कह रहा है 80 का 37.5, 80 का 37.5%। देखो 37.5 की वैल्यू सबको पता है, 12.5 का 3 गुना हुआ, या 37.5 बाई 100 करोगे तो 3/8 होगी ना, तो 3/8 यानी 80 का 3/8 आप लोग करोगे, देखो कैंसिल आउट होगा, 30 रुपए हो गया। इसका मतलब ये हुआ कि ऐसे परसेंटेज हमने समझने के लिए लगा दिया कि वैल्यू से अलग दिखे, बस ऐसे समझो 80 का 3/8 का मतलब 30 रुपए हुआ। अब ये समझिए 100 टोटल था उसकी, टोटल इनकम था, और 100 में से 20 उसने क्या किया, अपने वाइफ को दिया, और 30 किसको दिया, अपने यहाँ बेटे को, यानी अपने सन को दिया। अच्छा अब आप लोग ये भी क्लियर हो गया भाई 20 वाइफ को दे दिया, ये ओवरऑल वैल्यू जो है उसको कनेक्ट करो, उसने 30 अपने बेटे को दिया, 50 तो वो दे चुका है। अब कह रहा है हमें जाना कहां तक, सेविंग्स तक जाना है ना। अब कह रहा है जो बची है इनकम, बची इनकम कितना, 50 रुपए ना, 50 रुपए जो बची है उसका 40% क्या करता है, 40% अपने डॉटर को और 25 सिस्टर को दे देता है, उसके बाद सेव करता है। मतलब जो बचा है उसका, देखो ध्यान समझिए, जो बचा है उसका 40% किसको देता है, अपने डॉटर को, और 25% सिस्टर को। तो अच्छा ये ध्यान दीजिए, पूरे क्वेश्चन में हमें ना डॉटर का शेयर चाहिए ना तो सिस्टर का शेयर चाहिए, तो थोड़ा सा निगलेक्ट कर सकते हैं। मान लो हम बोल दें कि एक व्यक्ति जो भी इनकम बची है, मान लो ऐसे इग्नोर करते नहीं पता है, जो एक इनकम बची है उसका 40% डॉटर को दिया, 25 सिस्टर को दिया, तो बताइए कितना बचाया। यानी जो इनकम बची है अगर 40 डॉटर को 25 सिस्टर को, इसका मतलब 65 इन दोनों को मिलाकर दे दिया, इसका मतलब यही हुआ ना, इन दोनों को 65% मिलाकर दे दिया, यानी उसके पास अब जो है 35% इनकम बची हुई होगी। तो ध्यान समझिएगा, 50% बची हुई थी, 50% का 65% किसको दे दिया, 40 अपने डॉटर को और 25 सिस्टर को, यानी ये दोनों निगलेक्ट कर देना, हम अलग अलग ना निकालें, निगलेक्ट कर दें, यानी डॉटर और शेयर का हमें सिस्टर का शेयर निकालना ही नहीं है तो निगलेक्ट कर दीजिए। यानी जो बची है उसमें से 65 इन दोनों को मिलाकर दिया, यानी अब जो बची होगी उसके पास इनकम जो रिमेनिंग का 35 बची हुई होगी। यहां सॉल्व कर दो, 50 यानी कितना बचा होगा, 17.5 रुपए। देखो हम ये कह रहे हैं कि जैसे 50 उसकी इनकम बची थी किसको, अपने वाइफ को और अपने सन को देने के बाद 50 बची। अब उसके बाद जो 50 बची उसमें से भी 40 उसने अपने, जनरल लैंग्वेज है, 40 अपने डॉटर को दिया, 25 सिस्टर को दिया, यानी डॉटर सिस्टर को जो बचा है उसी में से दिया। मतलब ये नहीं कह रहा एक बार डॉटर को दिया फिर रिमेनिंग अपने सिस्टर को दिया, ऐसा नहीं कह रहा, जनरल कह रहा कि इतना जो बची है उसका ये और उसी का ये। तो जो बची है उसका ये दोनों निकाल दोगे 40 और 25, यानी जो बची हुई इनकम का 65% अगर निकाल दोगे, 65% निकालोगे दोनों का शेयर आ जाएगा।
और अगर 35 निकाल लोगे, अब इन दोनों को देने के बाद बची हुई इनकम का बचेगा, यानी फाइनली ये बचत हुई होगी। समझ में आ गया। अब हमें यही तो कहना, बचत निकालना है, तो बचत सेविंग्स दिया गया है। सेविंग्स का मतलब 17.5 की वैल्यू दिया है, कितना, 17.5 की वैल्यू दिया है 14,000 रुपए। हमें क्या चाहिए, उसकी इनकम चाहिए। समझ में आ गया ये ना। हम इसको क्यों निगलेक्ट कर दे रहे हैं उसके डॉटर सिस्टर को, क्योंकि हमें जरूरत ही नहीं है। वैसे जरूरत इसकी भी नहीं थी, बस यहाँ पे जाने के लिए, सेविंग्स पर जाने के लिए हमें ये लिखना जरूरी था ना कितना बच रहा है। ओके, तो यहाँ एक की वैल्यू आप लोग फाइंड कर लोगे 14,000 और डिवाइड बाई कितना 17.5। देखिए पॉइंट हटा दोगे, 25 7 जा और 25 यहाँ से 25 पंचे 125 हुआ और 15 25 छक्का 150 ना, 7 8 56 यानी 80,000 आ गया। तो क्या 80,000 है? हाँ बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन, यानी 80,000 is the right answer. समझ में आ रहा है, किसी को डाउट है? अच्छा, ये इसमें कंफ्यूजन नहीं करोगे। इसमें ये हमने कहा कि भाई देखो समझिए, टोटल का 20% वाइफ को, बचा कितना 80, 80 का 3/8 यानी 37.5%, 30 रुपए हो गया सन को। अब कह रहा अब जो बचा यानी 50 दे दिया, 50 रुपए बचा, 50 रुपए का 40% अपने डॉटर को और 25 रुपए 25% अपने सिस्टर को। इसके बाद वो बचाया है तो 50 रुपए में से इन दोनों का परसेंटेज हटा दोगे, जो बचेगा इसका मतलब वो एक्चुअल 50 रुपए में बचत बचेगा। तो ये बचत हमने डायरेक्ट निकाल लिया, तो सेविंग्स हमें दिया है तो टोटल इनकम 100 की वैल्यू आंसर हो गया। तो ये हम परसेंटेज से समझ रहे थे, I hope सभी को समझ में आ गया होगा। अब इसी को हम लोग रेशियो से समझें। देखो रेशियो से और आसान होता हमेशा जो है, अगर रेशियो कॉन्सेप्ट को आप फॉलो करते हो तो बहुत ईजी होगा, लेकिन रेशियो के कॉन्सेप्ट को फॉलो करने के लिए पहले आप लोग एक्स से एग्जैक्टली पता होना चाहिए आंसर, और दूसरा तरीका है कि 100 से भी आप लोगों को पता होना चाहिए कि कैसे हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो मतलब हमें क्वेश्चन को देखते ही उसका बेसिक माइंड में फ्रेम होगा, तभी हम लोग रेशियो से रिलेट कर सकते हैं, और लॉजिक भी फ्रेम होना चाहिए। जैसे देखो तो लॉजिक क्या था, हमें अगर सेविंग्स जाना है तो एक पहले टोटल इनकम मानेंगे ना, और सेविंग्स जाना है, एक हमने इनकम मान लिया। अब ये कह रहा है कि एक का मतलब टोटल इनकम का 20%, यानी फ्रैक्शन से सब कर रहे हैं, 20% की वैल्यू कितना 1/5, यानी 20% का 1/5 अपने वाइफ को दे दिया। तो जैसे हम बोलते हैं कि 1/5 कम करना ना, यानी 5 में 1 अपने वाइफ को दे दिया, यानी 1/5 कम करने का मतलब 5 में 1 वाइफ को दे दिया, 4/5। वाइफ को देने के बाद टोटल इनकम का कितना भाग बचा है, यानी एक में से 1 बटा अगर 5 निकालोगे तो भी 4/5 आएगा, यानी 1 × 4/5 कर दिया, यानी वाइफ को देने के बाद शेयर। आप करा वाइफ को देने के बाद 3/37.5% अपने बेटी को दे दिया। तो इसका मतलब है 37.5 का मतलब कितना, 3/8, यानी 8 में से 3 बेटी को दे दिया तो कितना बचा, 5/8 बचा। मतलब जो बचत है वही उसी की बात कर रहे हैं ना, 5/8 बचा। अब कह रहा उसके बाद फिर कह रहा जो बचा, यानी इतना बचा है अभी, ठीक है, इतना बचा। इसके बाद कह रहा 25% अपनी बहन को, जनरल 25% अपनी बहन को, और कितना 40% अपनी बहन को, और 25% 40% अपनी डॉटर को, और 25 बहन को। तो इसको ये जनरल डेटा है, मतलब पहले 40 दिया और फिर रिमेनिंग नहीं कर रहा, जनरल कह रहा है 40 और 25 दे दिया, तो 40 और 25 जो बचा है दे दिया, तो इसका मतलब 65 दे दिया, बचा कितना 35%। 35 को अगर कन्वर्ट करो, नहीं करो तो ऐसे बराबर कितना हुआ 14,000 रुपये। तो बचत देने के बाद इतना बचा, सॉल्व कर दिए, देखिए तब भी यहाँ आंसर आ जाएगा, चाहे आप लोग चेक करो तो यहाँ से सॉल्व कर लोगे। देखिए 5 से 5 7 यहाँ 35 हुआ, और यहाँ 7 5 35, 35 चौका 140, देखो यहाँ 10 और 8 यहाँ से सॉल्व कर दोगे, हाँ हो गया ना, और यहाँ से 35, नहीं ये तो हो गया ना, 7 5 35 हो गया 140, 140 और 140 कैंसिल आउट हुआ, तो यहाँ बचा कितना, 0 बचा, और यहाँ 8 2 और इधर मल्टीप्लाई कर देंगे 80,000 डायरेक्ट आ जाएगा। देखो हमें समझना है कि सेविंग को ले जाने के लिए क्या कनेक्ट करना पड़ेगा तो भी आ जाएगा। तो ये समझना होगा कि जैसे टोटल इनकम का जो दे दिया, अब जो बचा, अब उसके बाद उसका कुछ बांट दिया, उसको देने के बाद कितना बचा, अब उसके बाद कुछ दिया, उसको देने के बाद कितना बचा, फाइनली जो दिया उसको कनेक्ट कर दो, आंसर हो जाएगा। तो I hope ये सबसे आसान है, लेकिन हमें इसको समझने के लिए बेसिक समझना आना जरूरी है। ओके चलिए नेक्स्ट देखिए, अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे आएंगे। हाँ ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, एक बार ये क्वेश्चन सीजीएल मेंस में आया हुआ क्वेश्चन है और एक बार कैट की बुक में भी क्वेश्चन दिया गया और सीजीएल मेंस में सेम क्वेश्चन आ चुका है। ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए होमवर्क में है, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और इसको हम अलग से आप लोगों को सॉल्व कराएंगे, ध्यान दीजिएगा। और ये क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है, एक बार आ चुका है। इससे क्या होगा कि हमें ये समझ में आएगा कि हम लेट कैसे करते हैं, ध्यान समझिएगा। ये क्वेश्चंस में आप लोगों को ये मेन समझना है कि क्या लेट करें कि आसान हो जाए। Every day a mango seller sells half of stock, यानी प्रत्येक दिन आधा स्टॉक बेच देता है। मान लीजिए 100 उसके पास टोटल मैंगोज थे, 50 बेच दिया। अब कह 10% of the rest stock overnight spoiled, जो बचा है उसका 10% एक रात में स्पॉइल हो गया, सड़ गया ना। और कह रहा कि if 1983 mangoes rotten overnight 3 days, यानी 3 रातों में 1983 मैंगो क्या है, रोटन हो गए, खराब हो गए। तो कह रहा है कि then how many did he start with one of the first day, यानी कितना फर्स्ट डे से स्टार्ट किया था, ये आप लोगों को समझना, ध्यान दीजिए, क्लियर है। तो ये आप लोग सॉल्व करिए, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा क्या आंसर आएगा, और जिनको डाउट होगा हम जरूर इसको अलग से शॉर्ट के फॉर्म में डिस्कस करेंगे, और नहीं अगर आप लोगों को समझ में आएगा then okay. चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। पहला तो था हम लोगों ने इनकम को यानी 100 को डायरेक्ट कैसे रिलेट किया, पार्ट में कैसे डिवाइड किया, और रिमेनिंग को कैसे हम लोग रिलेट कर सकते हैं और उसी को पार्ट से कैसे कर सकते हैं।
अगला देखिए, अब यहाँ पे एक अलग टाइप का ये क्वेश्चन बने। एक क्वेश्चन जरूर इलेक्शन वाला क्वेश्चन एसएससी में देखने को मिलता है, एमटीएच में देखने को मिलता है, बहुत बार देखोगे इलेक्शन वाले क्वेश्चंस आए हुए हैं। अब देखो इनको कैसे कनेक्ट करोगे। सबसे पहले अच्छा, इलेक्शन का हमें बेसिक चीजें सबको पता होंगी या होनी चाहिए। होंगी का मतलब ये हुआ कि हम लोग यूपी से बिलोंग करते हैं, मैक्सिमम लोग इलेक्शन को बहुत होता नहीं, बहुत हार्टली देखते हैं। सब अलग अलग मतलब कस्बों में, गांव में सब इसकी चर्चा बहुत होती है, क्योंकि हमारे यहाँ जो है बहुत सारे ऐसे चुनाव होते हैं कि साल भर में कुछ ना कुछ लगा जरूर रहता है, तो हम बार बार सुनते आते हैं कि कौन जीता कौन हारा कैसे वोट पड़े, ये थोड़ा सा आइडिया रहता है। तो एक जनरल आइडिया समझिए। पहला केस, अगर हम ये बात करें कि एक इलेक्शन है, पहले इसको समझिएगा, सिंपल आपके माइंड में होना चाहिए। एक इलेक्शन में 1000 वोट पड़े, टोटल वोट 1000 पड़ा है, ठीक है ना, टोटल वोट ये पड़ा। हम बोलते हैं कि एक और इसमें दो ही उम्मीदवार हैं। वैसे आजकल बहुत सारे उम्मीदवार जो है कैंडिडेट होते हैं इलेक्शन में, लेकिन क्वेश्चन की बात करें इसमें दो उम्मीदवार हैं। भाई दो उम्मीदवार का मतलब एक जीतेगा एक हारेगा, टाई अभी नहीं करवा रहे हैं। अगर दो उम्मीदवार हैं, हम बोलते हैं एक को 700 मिला, तो तुरंत माइंड में समझ जाए अगर एक को 700 मिला, डेफिनेट दूसरा को कितना मिला होगा, 300। यानी इसका मतलब जो पहला वाला है दूसरे वाले से 400 वोटों से क्या हुआ, जीत गया होगा। मतलब हमें एक ही लाइन बोलते ही समझ में आ गया कि अगर हमें ये पता हो गया कि 1000 वोट पड़े थे, एक को 700 मिला है, इसका मतलब जो और इनवैलिड वगैरह की बात नहीं कह रही, दूसरे को 300 मिलेगा, बाकी उनका डिफरेंस जो होगा 400 वोटों से जीतने वाला जीत जाएगा और हारने वाला 400 वोटों से हार जाएगा, ये हम बोल सकते हैं। पहला टाइप ये हुआ। अब इसी को हम लोग 100 के फॉर्म में करेंगे। अच्छा, सेकेंड फॉर्म अगर हम ऐसे बोल दें कि जो अभी सारे क्वेश्चन इसी के फॉर्म में मिलेंगे। सेकंड हम बोल दें कि एक इलेक्शन में, एक इलेक्शन सेकंड टाइप जो बनेगा, एक इलेक्शन में मान लीजिए 1000 वोट पड़ते हैं। अभी सिंपल एग्जांपल है, जो कुछ नहीं लेट करना, हमें माइंड में सिर्फ वोट के हिसाब से फ्रेम करना है। हम बोलते हैं 1000 वोट पड़ते हैं, जिसमें 200 वोट जो है इनवैलिड हो गए। इनवैलिड का मतलब ये हुआ किसी का अंगूठा खराब था या सही लगा नहीं या उसने गलती से कहीं और लगा दिया, मतलब वगैरह बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं। फिलहाल फाइनली 200 खराब हो गया, इसका मतलब 800 वोट बचे, यानी जो 800 वोट बचे हैं इसी पर जीत और हार का फैसला होगा, क्योंकि 200 लोगों का वोट तो इनवैलिड हो गया, खराब हो गया, और जो खराब हो जाता है वोट ना तो विनर में काउंट होता है ना तो लूजर में काउंट होता है। समझ में आ गया होगा। ओके, अब अगर हम बोलते 800 टोटल वैलिड वोट है, इसमें से अगर हम बोलते एक को 500 मिला, तो डेफिनेट अगर 800 पे विन और लॉस का फैसला हो रहा है, यानी 800 का मतलब ये वैलिड वोट है, ये वैध वोट है, तो इसी पर विन और लॉस का फैसला होगा, और उसमें से 501 को मिलेगा, इसका मतलब 300 दूसरे को मिलेगा, तो 500 वाला 300 से कितना 200 वोट पाया, 200 वोटों से जीत गया। इसका मतलब हुआ जो टोटल वोट होगा ये विनर प्लस लूजर विनर प्लस लूजर जो वोट होगा टोटल वैलिड के बराबर होगा, और वैलिड प्लस इनवैलिड किसके बराबर होगा, टोटल के बराबर होगा। ये ध्यान समझिएगा, यानी अगर टोटल है वैलिड और इनवैलिड बराबर टोटल, और अगर वैलिड है तो इसका मतलब विनर और लूजर का सम क्या होगा, वैलिड के बराबर होगा। ये माइंड में ध्यान रखना है। चलिए अब फिर से एक और लास्ट देखते हैं। एक और यहाँ पे कॉन्सेप्ट हो सकते हैं, क्या कॉन्सेप्ट होगा समझिए ध्यान से। हम ये बोल दें कि जैसे एक इलेक्शन में तीन टाइप के बनेंगे, अभी इसी को हम लोग परसेंटेज में कर रहे हैं, बस एक जनरल आइडिया आप लोग माइंड में फ्रेम करो कि अगर इलेक्शन वाले क्वेश्चंस होंगे तो हम लोग क्या समझेंगे, वैलिड वाला केस होगा या जो है इनवैलिड वाला केस होगा या जनरल केस होगा। जैसे हम बोल दें कि 1000 टोटल वोट पड़े, इसमें से 100 लोग वोट डालने नहीं गए, did not cast their vote, इन्होंने वोट ही डाला नहीं डाला। यानी अगर 1000 टोटल पॉपुलेशन है, यानी किसी भी टाउन में अगर 1000 लोग रहते हैं वो सब वोट डाल सकते हैं, लेकिन 100 लोग वोट डालने नहीं गए, यानी 100 लोग क्या है, आलसी हैं, जो वोट डालने नहीं जाते हैं, उनको कोई जीते कोई हारे उसका कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा, ऐसे वाले की बात कर रहे हैं। अच्छा, अब बचे कितने आप लोग क्लियर, 900, यानी 900 लोगों ने वोट डाला है, ये क्लियर हुआ। लेकिन जो 900 लोगों ने डाला था उसमें भी अगर बोल दिया जाए 100 लोगों ने बिना मन के डाला था, यानी उन्होंने ऐसा वोट डाला कि खराब हो गया। अब आप लोग बताओ, यानी इसका मतलब खराब होने का मतलब ये भी इनवैलिड हो गया। तो इसका मतलब 9 में से 100 और घटा दोगे यानी 800, ये 800 जो वोट होगा अब वैलिड होगा। मतलब ये भी केस बन सकता है ना कि जो टोटल पॉपुलेशन में कुछ लोग जाते ही नहीं है और कुछ लोग जानबूझ के वोट खराब कर दिए, यानी उनका खराब कर दिया गया, जो भी है, यानी इनवैलिड हो गया। फाइनली जो बचेगा यानी वैलिड, इसी पर ही तो विन और लॉस का फैसला होगा। अब यहाँ पे दो कैंडिडेट है, तीन कैंडिडेट है, क्या फर्क पड़ेगा, जितना टोटल वोट है उसी में से यानी सभी को जितने कैंडिडेट होंगे उनमें से डिस्ट्रीब्यूट होगा, जिसका ज्यादा वोट आएगा वो जीत जाएगा, बस ये समझना है। तो एक जनरल आइडिया आप लोगों को समझ में आ रहा होगा कि पहला केस ये होगा कि सिंपल यहाँ दो कैंडिडेट होंगे, कोई इनवैलिड नहीं होगा और जो है <clears throat> कोई इनवैलिड वोट नहीं होगा, और डायरेक्टली हम निकाल सकते हैं कि जीतने वाले को पता है, हारने वाले को रिलेट कर सकते हैं। चलिए अब क्वेश्चन पहला पढ़िए। अब देखिए बहुत आसानी से सॉल्व करेंगे हम लोग, इसको परसेंटेज से सॉल्व करेंगे या रेशियो सॉल्व करेंगे, दोनों तरीके से सॉल्व करेंगे। पहले आप लोग पढ़िए ध्यान से। पहला क्वेश्चन बहुत आसान है, देखो कह रहा है दो उम्मीदवारों के बीच एक चुनाव में एक उम्मीदवार को कुल मत का 62.5 मिला। In an election between two candidate, a candidate got 62.5% of total vote and he won by majority of 7500। Simple से कह रहा है कि दो कैंडिडेट के बीच चुनाव हुआ, एक को 62.5 मिला और वह 7500 वोटों से जीत गया। बताइए टोटल वोट कितने पड़ेंगे। अब इसमें आप लोग लेट क्या करोगे भाई, हमें पता है कि जैसे कह रहे थे ना एक क्लास में 60% बॉयज हैं, पहले हम लोग डिस्कस किया था। अगर हम बोल दें 60% बॉयज हैं, इसका मतलब 40% क्या होंगे, गर्ल्स होंगे। अगर हम बोल दें कि एक क्लास में 60% बॉयज हैं तो अंडरस्टूड है, क्या लेट करोगे, टोटल लेट करोगे ना। वैसे यहाँ भी कह रहा एक इलेक्शन में तो दो उम्मीदवारों में से एक को 62.5 मिला, तो पहले क्या लिखोगे, let टोटल वोट, यानी टोटल वोट कितने हैं, आप लोग क्या मानोगे, टोटल वोट कितने पड़े, यानी 100% यानी 100 वोट मिले, या जिनको डाउट होगा 100x भी मान सकते हैं, बार बार ये कह रहे हैं ना, ये अभी बेसिक वाले से कर रहे हैं। 100 टोटल वोट पड़े, इसमें से 62.5% एक को मिला। आप लोग बताओ अगर 100 में से 62.5 एक को मिल गया तो डेफिनेट है, यानी दूसरे को कितना बचेगा, यानी दूसरे के लिए 37.5 वोट बचेंगे, यानी वोट भी आधा नहीं होगा, लेकिन ये परसेंटेज में है इसलिए आधा हो सकता है, ये वैल्यू से कनेक्ट नहीं है। 100 टोटल वोट था, 62.5 एक को मिला, 37.5 इसका मतलब दूसरे को मिलेगा। तो हमें पहले ही कंफर्म, अगर 62.5 वाला क्या है, इसको ज्यादा वोट मिला तो विनर है, और 37.5 वाला क्या है, लूजर है। 62.5 विनर को मिला, 37.5 लूजर को मिला, 62.5 37.5 का अंतर कितना है, 25, यानी जो विनर है वो 25% वोटों से जीत गया। ये लाइन बोलते ही आप लोग माइंड में फ्रेम कर लोगे कि अगर दो ही कैंडिडेट हैं और उनमें एक को 62.5 मिला तो इसका मतलब तुरंत समझ जाओगे टोटल अगर 100 पड़ा होगा, ये तो लेट कर रहे हो ना, उसमें से एक को 62.5 मिला, दूसरे कितना मिलेगा 37.5, डिफरेंट 25, यानी क्लियर हो गया। पहले परसेंटेज में फ्रेम कर लिया कि किसको कितना मिलेगा और वैल्यू क्या दिया, 7,500 वोटों से जीत गया। तो 7,500 वोटों का मतलब 25% से जीता, तो 25% की वैल्यू 7,500, एक की वैल्यू कितना हुआ सॉल्व कर लोगे 25 3 यानी 300 हुआ। और आप लोगों को 100 टोटल वोट निकालना है तो कितना, 2 0 और बढ़ा दोगे, यानी 30,000 करेक्ट आंसर। अगर विनर को कहता कितना मिलेगा, एक की वैल्यू 300, 62.5 से मल्टीप्लाई कर दोगे 300 को, विनर को नंबर ऑफ वोट, और लूजर कहा जाता तो 37.5 से मल्टीप्लाई कर देते, तो फाइनली इसका आंसर कितना है, यानी 30,000 is the correct answer. तो सभी को क्लियर हो गया होगा। ये कैसा है, ये परसेंटेज से हमने सॉल्व किया, लेकिन आप लोग इसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं, एक और तरीका है, हमने कहा था रेशियो से भी सॉल्व करते हैं, जो एक लाइन में ध्यान दीजिएगा कि जो वोट की बात करेंगे वहां तक जाने के लिए रेशियो से क्या हमें कनेक्ट करना पड़ेगा ये समझना है। जैसे कह रहा है कि विनर और लूजर का डिफरेंस कितना है, इतना, तो हमें मान लो टोटल वोट एक थे, 62.5 एक को मिला, तो 62.5 की फ्रैक्शन वैल्यू कितना हुआ, ये 12.5% का 5 गुना यानी 5/8। आप लोगों को पहले बताए थे, जिनको डाउट होगा वो फिर से जो है स्टार्टिंग वाले कन्वर्जन वाले सीट देखेगा, इजी हो जाएगा। तो 8 में 5 वोट किसको मिला, मतलब ऐसे समझेंगे, यानी 8 में 5 वोट किसको मिला, जीतने वाले को। तो हारने वाले कितना मिलेगा, 8 में 5 किसको मिला, तो 8 में 3 किसको मिलेगा, हारने वाले को मिलेगा। तो बताइए 8 में 5 जीतने वाले को, 8 में 3 हारने वाले को, तो अंतर कितना होगा, अंतर 2 होगा। तो 2/8 यानी 8 में 2 का अंतर बराबर कितना, 7,500।
है कि नहीं? ये तो करोगे भाई। एक टोटल था और हमें पता है कि 62.5 एक को मिला, दूसरे को कितना मिलेगा 37.5, दोनों का अंतर वैल्यू दिया, तो अंतर लाने के लिए क्या करोगे भाई, 8 में 5 एक को मिला, दूसरे को 3 मिलेगा, अंतर कितना 8 5 2, तो 2/8 इक्वल टू इतना, सॉल्व कर दो। यहाँ 4, एक की वैल्यू कितना, एक ही क्या है 100% है, तो 75,000 इंटू कितना यहाँ पे 4, यानी क्या हो जाएगा कंफर्म 30,000। तो एक तरीका ये भी है, दोनों तरीका ध्यान समझिएगा, रेशियो आसान होगा लेकिन पहले समझने में परसेंटेज समझिएगा और जब फाइनल अप्रोच लगाइएगा तो रेशियो से करेगा, बहुत आसान होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। तो पहला तो जनरल डेटा था, दूसरे में बस थोड़ा सा चेंज है, इसको समझिए ध्यान से क्या कर रहा है। Please read question carefully. एक चुनाव में जीतने वाले उम्मीदवार को डाले गए वोटों में से 56% वोट मिले, जितना वोट पड़ा उसका, और 144 वोटों से जीत गया। यदि 80% लोगों ने वोट डाला, कोई अवैध वोट नहीं था, तो मतदाता सूची मतदाताओं का कुल संख्या। तो पहले हम लोग किससे सॉल्व करेंगे, पहले हम लोग 100 से सॉल्व करेंगे और फिर रेशियो से देखोगे बहुत आसान हो जाएगा। ओके, देखो क्या करोगे आप लोग, हमने लेट किया, मान लीजिए 100% टोटल वोट हैं, टोटल मतदाता 100% टोटल वोटर्स हैं, जहां पे यहां दो भाग में डिवाइड करेगा कि टोटल लोग थे और उसमें से कुछ लोग नहीं डाले, तो उस केस में हम वोटर्स मानेंगे, तो टोटल वोट पड़े, वोटर्स के बाद होगा वोट पड़े ना, तो यहां वोटर्स मानोगे ना। कह रहा है कि यहां से ध्यान समझिएगा, कोई अवैध नहीं हुआ सूची में, यहां से क्लियर समझिएगा, 80% लोगों ने वोट डाला, यानी 100 टोटल था, 100 में से कितने लोगों ने वोट डाला, 80% लोगों ने वोट डाला, ये करा है भाई 100 थे, 100 लोग थे, उसमें से 80% लोग वोट डाले। इसका मतलब ये हुआ कि 100 में से 20% लोग वोट नहीं डाले। अब नहीं डाले बहुत सारे रीजन हो सकते हैं, घर पे नहीं होंगे, कहीं भी गए होंगे, ससुराल गए होंगे, जो भी है वो अलग केस है। तो क्लियर ये हो सकता है रीजन। अच्छा नेक्स्ट कह रहा है कि डाले गए वोटों का 56% एक को मिला। जैसे हमें कहेंगे जितना डाले गए वोट हैं उनमें से 56 एक को मिला, तो हमने कहा था ना कि पहले स्टार्टिंग बताया था, अगर हम बोलते क्लास में जितने बॉयज हैं उसका 70% हॉकी खेलते हैं, रिमेनिंग नहीं खेलते हैं, तो आप लोग तुरंत बताओ बॉयज का 30% हॉकी नहीं खेलते हैं। वैसे यहाँ जितने वोट पड़े हैं 80, इसका 56 एक को मिला, यानी इसका 56, ये एक्चुअल वोट नहीं है, इसका 56% है, ध्यान दीजिएगा, इसका 56% एक को मिला, तो हम माइंड में फ्रेम करेंगे अगर इसका 56 एक को मिलेगा तो इसका मतलब इसका 44 दूसरे को मिलेगा, सेकंड वाले को मिलेगा, और इसका मतलब ये हुआ इसी का हमें 56 और 44 का अंतर कितना हुआ 12%, यानी 12% इसका अंतर होगा। अगर हम बोल रहे हैं जितना ऐसे जनरल समझिए, जितने वोट पड़े थे उसमें से 56% एक को मिला, यानी उसका 44 दूसरे को मिलेगा। अंतर कितना, उसका डिफरेंस 12%, यानी 12% अंतर होगा किसका, जितने वोट पड़े थे उसका। और हमें क्या दिया, तो जो 144 वोट जीता, मतलब जो ये है जाहिर सी बात जीतेगा, वो इससे 144 वोट ज्यादा पा गया, यानी जितने वोट पड़े थे उसमें से जीतने और हारने वाले का डिस्ट्रीब्यूशन हुआ तो जीतने वाला हारने वाले से 144 वोट ज्यादा पाया है। इसका मतलब यह है कि वोट 80 है तो 80 का 12% ही अंतर है। भाई जीतने वाला जितने वोट पड़े हैं उसका 12% ही तो ज्यादा पाया है। इसका मतलब 80 का 12% की वैल्यू कितना है, 144 है। हम क्यों इसको वैल्यू निकालें, क्या जरूरत है, क्या पूछा गया है जीतने वाले कितना मिलेगा या हारने वाले कितना मिलेगा, नहीं पूछा गया तो क्या मतलब है। हमें क्या करा, total no invalid total vote बताना है। तो सवाल 80 का 12% 144 है, तो 12 12 में 144 हुआ। इसका मतलब 80 का एक, यहां समझिएगा 80 का 1% ना, यहां से ध्यान दीजिएगा, 80 का 1% की अगर हम बात करें, देखो 1% क्या हो जाएगा, ये 1200 उधर आ जाएगा ना, देखो 2 0 डिवाइड बाई कितना 80, यहां सॉल्व करोगे 8 1 8 हुआ, 8 5 40, 1% की वैल्यू 15 आ गया, एक की वैल्यू 15, 80 का 1% बराबर 15, तो 100 की वैल्यू कितना हुआ 1500। यहां से सॉल्व कर दिए 1500 टोटल। बोले किसी को डाउट है यहाँ पे, इसमें कंफ्यूजन नहीं करना है, 1500 वोट, हाँ बिल्कुल 1500, option number D is the correct है। तो क्लियर है, हमें कह रहा है टोटल 100 वोट थे, 100 में 20 लोगों ने नहीं गए, 20% लोग नहीं गए, यानी 80% लोगों ने कास्ट किया। 80 का 56 एक को मिला, 80 का 56 एक को मिला, यानी ये अंडरस्टूड है, दूसरे को 44 मिलेगा, डिफरेंस 12 होगा। तो कह रहा है कि 80, और कह रहा है कि जो जीता, जो 56 पाया है वो जो है दूसरे से 144 ज्यादा पाया है। इसका मतलब इन दोनों का डिफरेंस कितना है, आप लोग क्लियर है, 144 है, तो डिफरेंस कितना 12%, 80 का 12% 144, तो यहाँ 100 की वैल्यू, यानी 80 इसी से रिलेटेड है ना, 100 की वैल्यू डायरेक्ट निकाल लोगे। ये किसमें था, ये रेशियो में, ये था परसेंटेज से। चलिए आइए हम लोग इसी को रेशियो सॉल्व करते हैं। हाँ इसको पॉज करके देख लीजिएगा फिर से अगर डाउट होगा तो ना। रेशियो से कितना आसान था, अब देखिए हमें डिफरेंस तक जाना था तो इनको रिलेट करो, देखो कैसे हम रिलेट करेंगे। 1 वोट ना, 1 टोटल था, इसका 80% वोट लोगों ने डाला, तो 80% का मतलब कितना हुआ, 80% यानी 4/5 ना, 80/100 4/5, 4/5 वोट पड़े, एक का 4/5 निकाले, इतने वोट पड़े हैं ना। अब इसमें कह रहा है कि 56 एक को मिला और इसका मतलब 44 दूसरे को मिलेगा, डिफरेंस कितना होगा 12%, जितना पड़े है उसका 12% डिफरेंस है, इसका 12% निकाल लो और वही डिफरेंस किसके बराबर है, 144 के बराबर है, बस आंसर।
बस थोड़ा सा आप लोगों को समझना है, रिलेट कर लोगे, यहाँ से सॉल्व कर लीजिए, जो भी आएगा आंसर। देखिए यहाँ से 12 चौक 48, 48 तिया हुआ, और यहाँ 500 का एक की वैल्यू 500 का 3 गुना 1500। कितना आसान है, बस आप लोगों को लॉजिक समझना है बस, कि लॉजिक से अगर रिलेट कर लिए, हमें जो लिखना है वही लिखें। जैसे हम ये क्यों निकालें कि जीतने वाले कितना मिला, हारने वाले कितना मिला, क्यों निकालें, हमें अंतर दिया है ना, हमें पता जीतने को 56 हारने को 44 मिलेगा, यानी अंतर 12% होगा, तो जितने पड़े होंगे उसका 12% भी दिया 144, तो आंसर हो गया। ओके चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन आप ध्यान दीजिए, ये एसएससी सीजीएल में आया हुआ क्वेश्चन है। अगर जो लोग प्रीवियस सेट सॉल्व किए होंगे उनको ये क्वेश्चन दिख जाएगा। ये 2-3 बार आ चुका है सेम क्वेश्चंस और अलग अलग एग्जाम में आए हैं। Okay, try to solve it. एक चुनाव में दो उम्मीदवार थे, 75% मतदाताओं ने अपने वोट डाले, जिनमें 2% अवैध हो गए। एक उम्मीदवार को 9261 वोट मिले, जो कि वैध वोटों का 75% थे। तो बताइए नामांकित मतदाताओं की संख्या। पहले क्वेश्चन को ध्यान से समझिए क्या कर रहा है। ये क्वेश्चंस बिल्कुल एक तरीके से जो अभी आप लोग लेट कर रहे थे ना इनकम वाले, वैसे ही है, बस थोड़ा सा आप लोगों को वोट के कॉन्सेप्ट को समझना है। चलिए पहले वही बेसिक तरीका, यानी 100 से 100% हमने क्या मान लिया, टोटल वोटर्स मान लिया ना। अब कह रहा है कि इसमें 75% मतदाताओं ने अपने वोट डाले, तो ये अंडरस्टूड है 75% लोगों ने वोट डाले, यानी इसका मतलब ये टोटल वोट पड़ा, यानी टोटल वोट कास्ट हुआ ना। कास्ट का मतलब कितने वोट पड़े थे ना, तो टोटल वोट कितना 75%। इसका मतलब यहां भी क्या हुआ, अगर हम समझना चाहें तो ये समझ सकते हैं, बट लिखना जरूरी नहीं था कि अगर टोटल 100% है और 75% लोगों ने वोट डाला, इसका मतलब 25% लोगों ने वोट नहीं डाला, 25% लोग क्या थे, आलसी थे, ये आप लोग बोल सकते हो, 25 नहीं डाले, ये समझ में आ गया होगा ना। यानी जितने वोट डाले और नहीं डाले कुल मिलाकर टोटल वोटर्स हो जाएंगे ना। ओके, अब कह रहा कि 75 है, इसमें से 2% वोट अवैध हो गए, तो आप लोग क्लियर है 2% वोट अवैध हो गए, यानी इसका मतलब अगर हम बेसिक से करें, अच्छा अवैध होने के बाद भी क्या करा भाई, यहाँ पे वैलिड और इनवैलिड के बाद भी एक लाइन है क्या कि जीतने वाले को वैध का, जीतने वाले को 9261 वोट मिले और वैध का 75% था, जीतने वाले को 9261 वोट मिला जो कि वैलिड का 75% था। तो इसका मतलब समझिए हम यहाँ वैलिड निकाल ही लेते ना, तो यानी 75 का 2% निकाल लें, 75 का 2% कितना हुआ, तो 75 दुना 150, 100 से डिवाइड करो यानी 1.5 वोट हुआ। देखो अगर हम इसको इससे कनेक्ट करेंगे भाई, 75 का 2%, 75 का 2% का मतलब 100 का 1.5% हुआ ना, यानी 1.5% क्या हो गया, इनवैलिड हुआ। तो अगर ये इनवैलिड हो गया 1.5 वोट, इसका मतलब 73.5 वोट वैलिड हुआ। भाई देखिए परसेंटेज में डेसिमल में आ सकता है, उसका वोट से कोई मतलब नहीं है कि परसेंट में आधा हो गए, उसका नहीं मतलब है, ठीक है। तो 73.5 वोट क्या था, वैलिड था। इतना पर ही जीत और हार का फैसला होना है। चाहे देखो 73.5 वैलिड और प्लस इनवैलिड बराबर 75, ये हुआ कि नहीं हुआ, ये जरूर चेक कर लिया करिए।
अब कह रहा वैलिड का एक को 75 मिला, वैलिड का 75% एक को मिला जो कि 9261 के इक्वल है, यानी 73.5 का 75% का मतलब 75 बाई 100 3/4 बराबर 9261 वोट है कि नहीं। तो आप लोग क्या चाहिए, देखो 75 का ये निकालोगे तो ये भी परसेंटेज में आएगा, तो एक जो आएगा वो 100, ये सबके लिए सही होगा जो अलग अलग लिख रहे हो, तो सॉल्व कर दीजिए। 73.5% का 3/4 बराबर 9261, तो 1% की वैल्यू देखो कैसे सॉल्व करोगे, 9261 और इंटू 4/3 तो होगा, ये समझ में आ रहा है भाई, इधर आएगा कितना 4/3 हो जाएगा, इस 73.5 नीचे आएगा, हाँ 73.5 नीचे आएगा। ये 1% की वैल्यू है, हमें चाहिए, लेकिन क्या ध्यान दो 100% की वैल्यू। इसी में हम डायरेक्टली 100 से मल्टीप्लाई कर दो तो डायरेक्ट आ जाएगा 100% ना। देखो 100 से और मल्टीप्लाई कर दो, आप कैलकुलेशन ही तो करना है, सॉल्व कर दीजिए। देखिए यहाँ पे पॉइंट हटा दोगे 0 40 हो गया और जिससे कटेगा। अच्छा एक चीज ध्यान दीजिए, 9261 की अगर बात करें, देखते ही समझ में आ रहा होगा, ये 21 का 21 का क्यूब है, 21 का क्यूब क्या होगा 9261, 22 का आप लोग कंफर्म हो 10648। हमें क्यूब भी 30 तक कंफर्म होना चाहिए अगर आप लोग क्विकली सॉल्व करना है। यहाँ 21 का क्यूब यानी 21 से ये भी कट जाएगा, तो इसका मतलब ये 21 का स्क्वायर बचेगा अगर 21 से कट करेंगे, ये 21 तिहाई 63, 21 पंचे 105 ना, यहाँ से 5 7 से ये भी हाँ दोनों कट जाएगा। और चलिए सॉल्व करिए, यहाँ 3 से, हाँ चलिए 7 से पहले काट दे, 7 5 35 हुआ, 7 6 42 हुआ और 2 44, 7 3 21 हुआ, 3 से 21 तिहाई 63 हुआ ना यहाँ से। अच्छा यहाँ से क्या बचेगा, 5 बचेगा ना, ध्यान दीजिएगा 5 बचेगा, तो 5 20, यहाँ 20, 4 दूनी 8, 8 1 8 दूनी 16, हाँ बिल्कुल 16,800। सॉल्व कर देंगे 2 0 16,800 करेक्ट आंसर। बोलो क्लियर है? तो कैलकुलेशन ही तो करना, आप लोग सॉल्व कर रहे हैं। तो इस टाइप से जैसे टोटल यहाँ वोटर्स मानेंगे, कितना लोग नहीं गए, इतने लोग गए, अब इसमें से इनवैलिड हो गया, बाकी जो बचेगा वैलिड। अब वैलिड पर विनो लॉस का फैसला होगा, लेकिन कह रहा है कि एक को वैलिड का ही डायरेक्टली 75 मिल गया है और हमें कह रहा टोटल, तो और हमें आगे कनेक्ट ही नहीं करना, इसको कनेक्ट कर लेना, आंसर हो गया। तो एक तरीका तो ये हुआ, ये समझ में आ गया सभी को। अच्छा दूसरा तरीका अगर हम रेशियो से सॉल्व करें, चलिए रेशियो देखिएगा, I hope ये सभी को समझ में आ गया होगा, डाउट होगा इसको पॉज करके देख लीजिएगा। और देखिए एक ही क्वेश्चन को क्वांट में सॉल्व करने के एक तरीके नहीं है, ये ध्यान समझिए। जो आप लोगों को समझ में आए वही बेस्ट तरीका है स्टार्टिंग के लिए, लेकिन एक क्वेश्चन को सॉल्व करने का मिनिमम 3 to 4 वे हो सकते हैं, लेकिन हमें क्या करना, बेस्ट अप्रोच जो एग्जाम के अकॉर्डिंग एग्जाम में जल्दी आप लोग सॉल्व कर ले जाओ, यानी एग्जाम के अकॉर्डिंग अप्रोप्रिएट हो, वही लगाने की जरूरत है। और वो तरीका है रेशियो। आप लोगों को बेसिक समझने के बाद रेशियो पर आना ही पड़ेगा, नहीं तो क्वेश्चन टाइम टेकन हो जाएगा। चलिए देखिए ये क्वेश्चन था, हमें पता था ये कि पहले टोटल था उसका जो है कुछ लोग नहीं गए, फिर जो बचा, फिर उनमें से कुछ इनवैलिड हो गया, फिर जो बचा, अब जो बचा उसका 75% एक को मिला और वो भी 9261 है, तो बताइए टोटल, यानी स्टार्टिंग में जाना है तो आप लोग यहाँ लेट कर लो। देखो एक टोटल था, 75% लोगों ने वोट कास्ट किया, 75 की वैल्यू 3/4, तो एक का 3/4, टोटल का वोटर्स का एक का 3/4 कॉस्ट हुआ, तो इसका मतलब इतने पड़े हो गए ना। अब करें 2% वोट अवैध हो गए यानी 98 इनवैलिड हो गए, नहीं अवैध हो गए यानी 98 वैलिड हो गए, 2 इनवैलिड हो गए यानी 98 क्या होंगे, वैलिड हो गए। जितने वोट पड़े थे उसका 2 अवैध हुआ यानी 98 वैध हुआ, तो उसका 98 निकाल लिया, ये वैलिड वोट आ गया। आप करा वैलिड का 75% एक को मिला, वैलिड का 75% यानी 75/100 यानी 3/4 हुआ, एक को मिला जो कि 9261 के इक्वल है। बस आंसर ये तो कह रहा, सॉल्व कर लीजिए। देखिए जो कॉम्प्लिकेटेड जैसे 98% था, जरूरी नहीं पहले आप लोग उसको 98/100 49/50 लिखो, जरूरी नहीं, वैसे लिख दो, बाद में सॉल्व कर लीजिएगा ना, ठीक है। जैसे ये कह रहे हैं इसको हम बाद में ये कर सकते थे कि 49 और यहाँ पे 49/50 बाद में भी कर सकते थे, यानी एक की वैल्यू सॉल्व करना है, सॉल्व कर लीजिए। देखिए 9261 हमने कहा 21 का स्क्वायर है ना, सबको कंफर्म है। अच्छा 3 तरीका 9, 9 से एक बार काट के देखिए, कैंसिल करके देखिए, या 9 से, तो 9 1 जा 9 कट जाएगा, 9 2 जा 0, 9 2 जा 18 हुआ और 9 9 जा 81 हुआ ना, 1029। अच्छा ये देखो 49 ऊपर ऊपर कट सकते हैं ना, 49 का दोगुना हुआ और कितना 49 का दोगुना कितना 98 4, तो 49 का एक गुना, हाँ बिल्कुल सही एक हुआ। बचा कितना देखो नीचे यहाँ पे 4 तो 16 पंचे 80 बचा है कि नहीं, 80 बचा, 80 इंटू कितना 21, क्लियर ना, यहाँ से 80 इंटू 21, तो यहाँ से 8 1 8 नहीं 16, 16 0 1 और 0 और आना चाहिए ना, 50 है। देखो यहाँ 4 पंचे 20 और 4 चौक 16, अच्छा अभी 50 है, 5 नहीं है, 50 है, 2 0 होगा ना, तो देखो यहाँ पे 16,800 रुपये, 800 टोटल वोट, एक की वैल्यू, बिल्कुल आंसर। I hope यहाँ तक समझ में आ गया होगा आप लोगों को कि कैसे रेशियो सिलेक्ट कर रहे हैं और कैसे परसेंटेज सिलेक्ट करें। चलिए ये बहुत अच्छा, हाँ अच्छा ये तो वही क्वेश्चन है। चलिए अगला क्वेश्चन देखो, दिस, ये क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन एक बार जो है मेंस में आया था, इसमें सीजीएल के मेंस में आया था और कैट में भी क्वेश्चन आ चुका, देखोगे बैंकिंग एग्जाम में भी आया है। एक चुनाव में केवल 2 उम्मीदवारों ने चुनाव लड़ा, in election only 2 candidate contested, 20% of the voters did not vote, 20% लोगों ने वोट नहीं दिया पहले वाले तरीके से। 120 वोट अवैध हुआ, इसके पहले में परसेंटेज में इनवैलिड था लेकिन यहाँ वैल्यू में इनवैलिड है, ठीक है। The winner got 200 votes more than opponent, मतलब जो जीतने वाला है हारने वाले से 200 ज्यादा पाया, यानी जीत और हार का अंतर दिया है। तो he secure 41% vote of total voter list, percentage vote of the defeat. अच्छा एक चीज ध्यान दीजिए, जब भी यहाँ पे एक लैंग्वेज है, जितने हम 100 जो मानते थे स्टार्टिंग में, जितने वोटर्स थे, अगर जो एक को भी यानी जीतने वाले को या हारने वाले को किसी को इसका अगर वोट मिल जाता है, जैसे इन्होंने कहा कि 40 the more than his opponent, कह रहा he secured 40% vote of the total votes on the voter list, यानी वोटर लिस्ट में जितने वोट थे, मान लो वोटर लिस्ट में 100 वोट थे, 100 में कुछ लोग गए नहीं, उसके बाद कुछ इनवैलिड हो गया वैल्यू में, उसके बाद फिर से कह रहा कि जीतने वाले को हारने वाले से कुछ मिला, तो जो इनवैलिड जो वैलिड है उसका कुछ परसेंटेज नहीं कह रहा, ये कह रहा जीतने वाले को डायरेक्ट कह रहा है, जीतने वाले को उसने अगर ये वोटर लिस्ट में टोटल वोट है यानी कुल मतदाता इतने हैं, कह रहा इनमें से 41% डायरेक्ट बोल गया, पहले समझिए, ये नहीं कह रहा है कि जो इनवैलिड हो गए उसके बाद जो है जो फिर जिन्होंने वोट नहीं डाला उसके बाद वैलिड का कुछ परसेंट जीतने वाले को मिला, ये नहीं कह रहा, ये कह रहा डायरेक्ट जो है वोटर लिस्ट में अगर 100 लोग हैं तो 41 वोट जीतने वाले ने सिक्योर कर लिया, 41 जीतने वाले को मिला ही मिला, और बाकी जो बचेगा उसमें सारी चीजें रहेंगी। क्लियर है? तो जब ऐसा केस आ जाए कि डायरेक्ट यहाँ पे स्टार्टिंग में जो लेट करना चाहिए उसका हमें दिया हो, तो ऐसे समझिए। तब सम वाले केस को आ जाओ ध्यान से, 41% जीतने वाले यानी एक को मिला, मतलब ये कह रहा है कि ये विनर है, एक को 41% मिला और वो 200 वोटों जीता, ये कह रहा है यहाँ पे। तो हम क्या करेंगे, आप लोग बताओ, ये कह रहा है कि समझिए क्वेश्चन को, 100 गट वोटर लिस्ट में वोट है, 20% मतदाताओं ने वोट नहीं डाला, यानी ये भी आलसी हो गए, 80% मतदाताओं ने वोट डाला, यानी 80 वोट पर विन और लॉस का फैसला होना चाहिए, 80 में से जीतने और हारने वाले को वोट डिस्ट्रीब्यूट होने चाहिए। उसके बाद भी कह रहा है 120 क्या है, अवैध हो गया, 120 इनवैलिड हो गया, और फिर टोटल जीतने वाला हारने से 200 वोट ज्यादा पाया है और जीतने वाले ने 41% वोटर लिस्ट का सिक्योर किया है। आप ध्यान समझिए, यानी जीतने वाले ने 41% वोटर लिस्ट का सिक्योर कर लिया और 80 पर ही जीत और हार का अगर फैसला हो रहा हो, लेकिन ये नहीं कर रहा, 120 यहां पे दिया है कि 120 अवैध हो गया। अभी उसको छोड़ के ये समझें, 41 एक को मिला, इसका मतलब 80 माइनस 41 यानी 39 हारने वाले को मिलना चाहिए, ठीक समझ में आया, मिलना चाहिए, लेकिन 120 अवैध हो गया, इसका मतलब ये हुआ कि 120 और कम कर दो, यानी हारने वाले को जितना मिलना चाहिए था उतना नहीं मिला, 120 अवैध हो गया। भाई इसमें कुछ नहीं जुड़ा है, 41 इसको मिला है, बाकी जो बचा उसमें सब है। हम कह रहे 80 टोटल है, टोटल वोट ही 80 पड़ा है, 41 जब इसको मिल गया, 39% हारने वाले को मिलना चाहिए, लेकिन 120 अवैध है, इसका मतलब 120 अगर घटा दोगे अब ये हारने वाले को मिला, क्योंकि जो अवैध है वो घटेगा तो हारने वाले में से ना, जीतने वाले को तो पता ही होगा कितना मिला, यानी ये हारने वाले को यानी लूजर को ही मिला।
ये लूजर को ये विनर को कह रहा है कि विनर लूजर से 200 वोट ज्यादा पाया, तो चाहे आप लोग लूजर में 200 जोड़ दो तो विनर के बराबर हो जाए, और या विनर में 200 घटा दो तो लूजर के बराबर हो जाए। ये आंसर हुआ। यहां से देखोगे परसेंटेज को परसेंटेज से 41 माइनस 39 2, 120 और 200 का डिफरेंस कितना 80%, तो 1% की वैल्यू कितना है 40। ये समझ में आ गया कि अब हमें यहां पे टोटल वोटर्स चाहिए 100, टोटल कास्ट वोट चाहिए 80, टोटल did not cast दिए जो वोट डालने नहीं गए उनका 20, टोटल विनर ये, लूजर 39% माइनस 120। लेकिन हमें पूछा क्या जरा अच्छा आगे, ओहो परसेंटेज में कह रहा है percentage vote the defeated candidate out of the total vote casted. कह रहा है कि जो हारने वाला कैंडिडेट है, जो लूजर है, वो जो कास्ट वोट है उसका कितना परसेंट है। देखिए अगर लूजर और कास्ट वोट हम दोनों निकाल सकते हैं वैल्यू के फॉर्म में, और चाहे परसेंटेज में चाहे वैल्यू में, किसी फॉर्म में अगर हमें मिल जाए तो कंपैरिजन कर सकते हैं। देखिए कास्टेड वोट हमें 80% परसेंटेज में है, ध्यान समझिए, कास्टेड वोट 80% है तो हम कास्टेड वोट कितने ही निकाल सकते हैं, क्योंकि एक की वैल्यू 40, 80 की वैल्यू 40 इंटू 80, 8 चौक 3200 क्या होगा कास्टेड वोट होगा, हम निकाल सकते हैं। लेकिन अभी हम नहीं निकाल रहे हैं। क्या हमें जीत हारने वाले का वोट परसेंटेज में आ जाएगा, मिल जाएगा? तो बिल्कुल। हारने वाले को हमने क्या कहा था 39% माइनस 120, क्योंकि 39 मिलना चाहिए तो 120 इनवैलिड हो गया, इसी में से घटेगा, इसका मतलब ये हारने वाले को मिलेगा। तो अगर हम हारने वाले को परसेंटेज में करना है तो देखो 1% की वैल्यू 40 वोट के बराबर है, तो 120 वोट को अगर हम परसेंटेज में कर दें तो क्या हो जाएगा, हारने वाले को भी परसेंटेज में कितना मिलना चाहिए पता हो जाएगा। क्लियर? और चाहे ऐसे करें एक की वैल्यू 40 तो 39% की वैल्यू निकालो माइनस 120 निकालो, वो भी सही है। मतलब हारने वाले को, लूजर को हम ये करें 39% 39 इंटू 40 और माइनस क्या करें 120, ये हारने वाले को वोट मिलेगा। लेकिन हम जब इसको कास्ट को परसेंटेज में रख रहे हैं और हारने वाले का भी वोट अगर परसेंटेज में आ जाता है तो हमें क्या जरूरी है वैल्यू निकालने की, रिलेट कर लीजिए। 40 वोट की वैल्यू कितना 1%, तो 120 की वैल्यू इसका 3 गुना यानी 3%, इसका मतलब इसकी वैल्यू 3%, 39 माइनस 3 यानी 36%, 36% वोट हारने वाले को मिलता है। वैसे भी देखिए 41 36 और 200 को भी परसेंट में करो डायरेक्टली आ जाएगा, ठीक है। तो यहां से 36 हारने वाले को परसेंटेज में कास्ट 80 इंटू 100 सॉल्व कर लीजिए, एक जीरो कैंसिल हुआ, 8 चौक 32 4 8 पंचे 40 यानी 45% is the correct answer, यानी 45% ऑप्शन डी बिल्कुल राइट आंसर है। तो यहां देखो ये परसेंटेज में कहा रहा था, जरूरी नहीं इसको रेशियो सॉल्व करो, इसको ऐसे समझोगे तो आसान होगा। जब जो है टोटल का ही डायरेक्टली बोल दिया जाए जीतने वाले को मिल रहा है, तब आप लोग ये समझ सकते हो कि जब टोटल का हमें पता हो गया बाकी जो बचेगा वो हारने वाले को मिलेगा। तो हम इसको इस लैंग्वेज के फॉर्म में रिलेट कर सकते हैं। क्लियर है? I hope ये सभी को समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। हाँ, सर को आप लोग बहुत बेहतर तरीके से जानते होंगे और सर की बुक भी UPSSSC के लिए, UPSSSC का नोटिफिकेशन आ गया, सभी को कंफर्म होगा। और UPSSSC में हिंदी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यानी हिंदी के क्वेश्चंस अगर आप लोग सॉल्व कर लेते हैं बिल्कुल सिलेक्शन कंफर्म है, क्योंकि क्वांट के 25 क्वेश्चन, 5 क्वेश्चन अर्थमेटिक के हैं, यानी 5 ही बनेंगे, जो परसेंटेज हुआ, एवरेज हुआ, वो सबको कंफर्म होगा। हाँ, और उसमें सीधे 20 क्वेश्चन आंकड़े वाले बनते हैं, यानी जिसको हम डेटा इंटरप्रिटेशन बोलते हैं, DI वाले क्वेश्चन वो बनेंगे। तो 20 क्वेश्चन DI के बनेंगे, 5 क्वेश्चन से 25 दिए वो। बाकी हिंदी अगर जिनका क्लियर होगा करंट अफेयर्स, वो बहुत आसानी से सिलेक्शन ले सकते हैं, क्योंकि ये आप लोग पढ़ रहे हैं तो ये टफ नहीं आता, ये तो कंफर्म हो ही जाएगा। DI आप लोग जो है एक महीना प्रैक्टिस कर लेंगे तो एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा UPSSSC में, इतना टफ क्वेश्चन नहीं आते हैं। चलिए फिलहाल अब देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन। अब हम लोगों ने एक तरीके से और भी क्वेश्चन बन सकते हैं, लेकिन एक तरीके से इलेक्शन वाले को क्वेश्चन को कैसे हम लोग फ्रेम करेंगे, कैसे परसेंटेज से सॉल्व करेंगे, कैसे रेशियो सॉल्व करेंगे, वो डिस्कस कर लिया। अब डिफरेंट टाइप ऑफ क्वेश्चंस आप लोग देखेंगे। This question पहले रीड क्वेश्चन केयरफुली। करा नागपुर की वयस्क आबादी में से, वयस्क आबादी का मतलब अडल्ट पॉपुलेशन, अडल्ट पॉपुलेशन का मतलब जिनकी आयु पहले 21 साल थी अब 18 साल हुई, 18 साल से ऊपर हो, वो कह रहा है 45% men and 25% women are married, यानी जितने पुरुष हैं उसका 45% विवाहित हैं, जितनी महिलाएं हैं उसका 25%। इसका मतलब ये हुआ कि महिलाएं क्या हैं, यहां से रिलेट कर सकते हो, महिलाएं कम ज्यादा हो सकती हैं। What percentage total population of the adult married population. अच्छा ये भी ध्यान दिया, assume that no man married more than one woman and vice versa. इसका मतलब ये है कि जैसे एक आदमी एक वोमेन से मैरिज करेगा और एक वोमेन एक मैन से मैरिज करेंगे, क्योंकि ऐसा होता भी है कि कभी कभी एक आदमी जो है तो मतलब तीन तो कम सुनेंगे, दो दो लोगों से शादी कर सकता है, या औरतें भी हो सकती हैं, लेकिन हमारे यहाँ ऐसा जो है अपराध माना गया है। आप लोग ऐसा दूसरी तरीके से सिर्फ क्वेश्चन के फॉर्म में पढ़ेंगे, बाकी इसका कोई मतलब नहीं है कि एक आदमी दो शादी करेगा, तीन शादी करेगा। आज की डेट में जब तक सरकारी जॉब आप लोगों की नहीं लगती है, शादी होना ही बड़ा मुश्किल है। तो पहले अच्छे से पढ़ाई करिए, तब उसके बारे में सोचिएगा। चलिए हम लोग क्वेश्चंस पे आते हैं, ध्यान समझिएगा कि कह रहा कि एडल्ट पॉपुलेशन का 45% मैरिड है, महिलाएं 25% मैरिड हैं। हमें ये नहीं पता है कि नागपुर में आदमी कितने हैं, नागपुर में महिलाएं कितनी हैं, ये तो क्लियर है नहीं, लेकिन जितने पुरुष हैं उसका 45 मैरिड है, जितनी महिलाएं हैं उसका 25 मैरिड है। तो ये कंडीशन है कि one man married one women, यानी नंबर ऑफ जो मैरिड कपल्स होंगे वो बराबर है ना। मैरिड कपल्स अगर बराबर हैं तो इसका लॉजिक क्या हो जाएगा, ऐसे रिलेट कर लोगे कि मेल की पॉपुलेशन M मान लो, X मान लो, नागपुर में फीमेल F है, मेल 45% मैरिड है, फीमेल 25% मैरिड है। तो कह रहा है कि इसका मतलब जितने मेल मैरिड होंगे उतने ही तो फीमेल मैरिड होंगे। अगर ऐसा कहा जाए कि एक आदमी एक महिला शादी करे, एक महिला एक आदमी शादी करेगा, यानी जितने मेल मैरिड हैं और उतने ही क्या है फीमेल मैरिड हैं, तो number of male married equal to the number of total female married. ये समझ में आ गया, रिलेट कर लोगे। यहां से सॉल्व करोगे आंसर जाएगा। देखो यहां this cancel हुआ, यहां से मेल रेशियो फीमेल यानी ये टोटल 25 और ये 45 उधर जाएगा, तो इसका मतलब ये हुआ 55 25 5 9 45, 5/9 क्या है, 5 रेशियो में मेल है और 9 रेशियो में फीमेल की पॉपुलेशन ज्यादा है, ये कहा ना। इसका मतलब है कि अगर 5 लाख पुरुष होंगे तो 9 लाख महिलाएं होंगी। ये है रेशियो, कुछ भी हो सकता है, रेशियो कोई वैल्यू बताता है। इतना आप लोगों को समझ में आ गया होगा, क्लियर है। जब हमें ये कंफर्म हो गया कि टोटल पॉपुलेशन का अनुपात क्या है, तो फाइंड क्या करना है, find total population of adult married. ये सिर्फ कंपैरिजन की बात कर रहा हूं, यानी परसेंटेज एडल्ट मैरिड की अगर हम बात करें, इसका मतलब कितने परसेंट एडल्ट मैरिड हैं, तो फॉर्मूला आप लोग क्या रिलेट करोगे, यानी टोटल पॉपुलेशन, इसमें एडल्ट मैरिड कितनी है इंटू 100, यही कह रहा ना भाई, टोटल पॉपुलेशन चाहिए था इसीलिए हम क्या करते थे, रेशियो निकाल रहे हैं। यहां से सॉल्व कर लीजिए। देखिए टोटल यहां लिख दे रहे हैं, टोटल पॉपुलेशन आप लोगों को रेशियो के फॉर्म में 5 + 9 13, 5 मेल की और 9 फीमेल की, 9 5 13, सही कह रहे हैं, 13 नहीं 14, हम भी गलत लिख रहे हैं और गलती से आप भी 13 ही लिख दिए होंगे। तो कभी कभी ये भी मिस्टेक्स होती है, हम लोग 9 5 जैसे होता है ना, एक बार एक स्टूडेंट क्वेश्चन लेके आया तो क्वेश्चन सॉल्व कर सब कुछ मेथड सही था, उसमें गलती से 4 2 8 होता है, तो गलती से वो बार बार 4 2 6 कर रहा है, कह रहा सर मैं वही मेथड लगा रहा हूँ, सॉल्व नहीं हो रहा। अच्छा हमने ध्यान नहीं दिया, हमने भी ध्यान नहीं दिया, तो बार बार 4 2 6 4 2 6 लिख दे रहा था। तो एक बार फिर हमने ध्यान से प्रॉपर जब सॉल्व किया तो अच्छा 4 2 6 बेटा लिख रहे हो तो कहाँ आएगा, तो वही ध्यान दीजिएगा, कभी कभी गलतियां होती हैं, तो पहले एक बार अपने आप को ये जरूर माइंड में कैलकुलेशन चेक कर लिया करो कि हम जो कैलकुलेशन कर रहे हो सही तो नहीं है, ये माइंड में हमेशा लेके चला करो। 4 2 6 नहीं 4 2 8 होगा, लेकिन गलती से अगर हम वो चीजें 6 ना लिख के 8 ही लिखें, ये आता सबको है कैलकुलेशन, लेकिन गलती क्या करते हैं, जल्दबाजी में गलती करते हैं। तो जब भी थोड़ा सा डाउट हो क्वेश्चन में तो कैलकुलेशन या कहां क्या लिख रहे हैं वो जरूर चेक कर लिया करो। ये 14 हुआ। अच्छा क्वेश्चन पे आते हैं। मैरिड पॉपुलेशन का मतलब मैरिड मेल और फीमेल दोनों की बात कर रहा है ना, हमें कंफर्म है। देखो कि मेल की पॉपुलेशन 5 है, ठीक है, जितनी मेल मैरिड होंगे उतने फीमेल मैरिड होंगे। यहाँ अनमैरिड तो दिया नहीं गया, यहाँ मैरिड, यहाँ पे क्या करा कि वयस्क जनसंख्या, वयस्कों की कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत विवाहित है। भाई जितना मेल विवाहित है उतना फीमेल विवाहित है, किसी का भी निकाल लो। यानी मेल 5 है, इसका 45% निकाल लो, तो 5 का अगर 45% निकालोगे, ऐसे मल्टीप्लाई कर दोगे, जैसे 5 25 हुआ, 5 चौक 20 और 2 22, तो डेसिमल लगा दो 2.25 क्या है, ये मेल मैरिड है। और वही अगर आप लोग 9 फीमेल का 25% निकालोगे तो भी वही आएगा, क्योंकि मैरिड दोनों बराबर होंगे, मैरिड दोनों बराबर होंगे। हाँ, अनमैरिड अलग अलग होगा भाई, क्योंकि मेल जितने होंगे उनका 45 मैरिड है, यानी 55 अनमैरिड मेल, अनमैरिड मेल का नंबर अलग होगा। और ये भी कह रहा फीमेल अगर 9 है, 9 में अगर 25 मैरिड है, नहीं 75 अनमैरिड है, लेकिन हमें मैरिड कहा जा रहा है, तो अगर हम एक का निकाल लेंगे तो उसी का डबल कर दें, तो यहाँ 2.25 का डबल क्या हुआ 4.5 ना, 4.5 इंटू 100 से सॉल्व कर दोगे, मल्टीप्लाई कर दीजिए। यहां से देखिए 1 से कैंसिल हुआ, 2 से 214, 2 पंचे 10, 45 पंचे कितना हुआ, 5 25, 5 चौक 20 और 2 22, ऐसे करते हुए आप लोग ना, हाँ ठीक, 7 3 21 हुआ 31, यहाँ 7 2 14, 32 पॉइंट समथिंग। अच्छा कोई है नहीं तो यही होना चाहिए, आगे और चेक कर लो, तो 7 2 14, 1 बचेगा, 7 1 7, हाँ बिल्कुल सही, यही option number B is the correct answer. तो I hope ये सभी को कंफर्म हो रहा होगा, ये बहुत आसानी से आप लोग सॉल्व कर सकते हैं। ओके, अब देखिए पहला क्वेश्चन था कि हमने कहा ये समझना है कि एज्यूम that कि एक मैन वन वुमेन से मैरिड करेगा, ये भी हो सकता है कि assume that one man married two women. यहाँ एक चीज और ध्यान दीजिएगा, हमने ये नहीं डिस्कस किया। जैसे करा कि मान ले कोई पुरुष एक अधिक महिला विवाह नहीं करेगा, ये भी हो सकता है कि एक पुरुष दो महिला से विवाह करे, एक पुरुष तीन महिला से विवाह करे, ये कंडीशन हो सकती है। तो बस आप लोग क्या करना, एक पुरुष अगर तीन महिला से विवाह करेगी तो यानी जितना एक पुरुष विवाहित होगा उसका 3 गुना महिला विवाहित होंगी। इसका मतलब हम यहाँ पे इसका 3 गुना कर देंगे, इसके बराबर हो जाएगा। ये तो करना है, जैसे यहाँ बराबर मेल मैरिड जितने होंगे उतने फीमेल मैरिड होंगे। अगर कहा जाए फीमेल 2 गुना मैरिड है तो 2 गुना कर दो, फीमेल 3 गुना मैरिड है 3 गुना कर दो, बस यहाँ पे मल्टीप्लाई करना है, सब वही कॉन्सेप्ट होगा। क्लियर है? वो हम लोग प्रैक्टिस के फॉर्म में करेंगे। हाँ वैसे कुछ यहाँ भी ये भी है, लेकिन इसमें डायरेक्ट दिया नहीं होता, ध्यान दीजिए। यहाँ पे आप लोगों को समझना होगा, ये बहुत बार आया हुआ क्वेश्चन है कि fresh fruit contain 60% water, dry fruits contain 20% water, find how much quantity obtain dry fruits from 150 kg fresh fruit. करा कि ताजे फल में 60% पानी है, मतलब जैसे हम नारियल की बात करें, कोकोनट की बात करें, उसमें देखो जब उसके हम लोग पानी भी पीते हैं अलग से ना, उसमें जब वो ताज़ा रहता है यानी जब वो हरा भरा रहता है तो उसमें पानी की मात्रा ज़्यादा होती है। जैसे वही सूखेगा, बिल्कुल सूखेगा तो पानी की मात्रा ही नहीं होगी, या अगर कम सूखेगा थोड़ा कम पानी होगा। जैसे जैसे सूखता जाएगा वैसे पानी की मात्रा कम होती जाएगी। तो हमें इनको कैसे आपस में कनेक्ट करना है, बस एक ध्यान दीजिएगा कि पल्प का मतलब हुआ ध्यान दीजिए, पल्प का मतलब ये हुआ कि जो फ्रूट की मात्रा है वो बराबर होना चाहिए। भाई एक दूसरे से तभी कनेक्ट कर सकते हैं, जैसे वहां पे मेल और फीमेल मैरिड की बात हुई, वैसे फ्रेश फ्रूट में 60% पानी है, मतलब 60% पानी है, इसका मतलब 40% क्या है, रियल फ्रूट है, फल है, रियल फ्रूट है ना 40%। और ड्राई फ्रूट्स में अगर 20% पानी है, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब 80% ज्यादा से ज्यादा उसमें फल है। 150 किलोग्राम अगर फ्रेश फ्रूट है, टोटल 150 किलोग्राम पानी और सब कुछ है, उससे ड्राई फ्रूट्स मतलब 150 किलोग्राम की क्वांटिटी ये फ्रेश फ्रूट की है, तो कितनी क्वांटिटी ड्राई फ्रूट्स की निकाली जाएगी, ड्राई फ्रूट्स की कितनी क्वांटिटी होगी, ये कह रहा है। इनको कनेक्ट करने के लिए बहुत सारे तरीके हैं। पहला तरीका तो ये समझिए भाई, 150 पल्प हमने कहा हमेशा बराबर कर दो, एक ही कॉन्सेप्ट है, रिलेट कर लो। 150 किलोग्राम क्या है, किलोग्राम यानी केजी क्या है हमारा, मतलब गीला नारियल समझिए, यानी ताजा फल है। इसमें 60% पानी यानी 40% फल है, तो 150 किलोग्राम का 40% फल इतना होगा। अब अगर ड्राई फ्रूट्स की बात करो, अगर ड्राई फ्रूट्स की कितनी क्वांटिटी चाहिए, ध्यान दें कितनी, ये भी क्वांटिटी, कितनी क्वांटिटी चाहिए जिसमें यहां पर 20% पानी यानी 80% फल, ये भी कर सकते हैं। यानी 150 का 40% यहां डायरेक्ट भी सॉल्व कर सकते हो, 15 चौका 60, 60 किलोग्राम क्या है, ताजे फल में रियल फ्रूट है। अब रियल फ्रूट है तो 60 किलोग्राम से कितना dry fruits, 60 kilogram real fruit बनाने के लिए कितना ड्राई फ्रूट्स चाहिए, ड्राई फ्रूट्स का टोटल फल चाहिए, तो वही तो ड्राई फ्रूट्स का डी किलोग्राम फल चाहिए, तो इसका 80% यानी डी का 80% पल्प है, यानी जितना ड्राई फ्रूट्स का 80% पल्प है, यानी 60 पल्प, इसका 60 है, तो यहां क्या रखें, 60 आ जाए, ये करना चाहे इसका डी की वैल्यू निकाल लो, तो डी इक्वल टू कितना हुआ, 60 इंटू कितना, 100 बटा कितना 80, यहां से सॉल्व कर दो, this answer हुआ। यहां से 8 7 56, 8 5 40, 75 किलोग्राम आंसर। समझ में आगे क्या करें, पल्प को बराबर कर दो। हम ऐसे कर दें कि अगर सूखे फल की बात करें 150 का 40% नहीं, 60 किलोग्राम क्या है, ये ताजे फल में फ्रूट है, सूखे फल में 80% फ्रूट है, तो सूखे फल का 80% ऐसे भी कर सकते हैं, सूखे फल का 80% 60 किलोग्राम, तो 1% सूखे फल का बराबर 60 बटा कितना 80, इसलिए सूखा फल यानी 100% अपने आप में होगा, 100 से गुणा कर दो तो यहां देखो वही तो हुआ, यानी 75 किलोग्राम। चाहे ऐसे कर दो, टोटल क्या कहते हैं फ्रेश फ्रूट का 40% पल्प, ड्राई फ्रूट्स का 80% पल्प, दोनों पल्प बराबर कर दो, डी की वैल्यू ड्राई फ्रूट्स की क्वांटिटी 75 किलोग्राम ऐसे। तो एक तरीका ये हुआ, रेशियो से भी इसको सॉल्व करते हैं, लेकिन जो आसानी से सॉल्व हो जाए तो क्यों हम रेशियो बनाएं, रेशियो में क्या करेंगे, पल्प को बराबर करेंगे, जो अभी हम लोग रेशियो में डिस्कस करेंगे फिर से। चलिए आइए अब एक क्वेश्चन यहां ध्यान समझिएगा, एक क्वेश्चन डिस्कस करते हैं जिनमें आप लोग वेन डायग्राम के क्वेश्चंस, अगर जैसे आप लोग सीजीएल का पेपर कभी कभी प्री की अगर बात करें या एमटीएस की बात करें, ये जरूर आते हैं कि जरूर का मतलब ये वेन डायग्राम वाले क्वेश्चंस, ये 2 वाले परसेंटेज में ही देते हैं, आसानी से परसेंटेज में 2 वाले जरूर क्वेश्चंस दे देते हैं। चलिए उसको कैसे सॉल्व करेंगे, बस थोड़ा सा कॉन्सेप्ट आप लोगों को समझना है, ओरली ये देख के बता सकते हो, हमें सेट थ्योरी पूरा नहीं पढ़ना है। देखिए जैसे हम ये समझें, हिंदी की अगर बात करें, हम बोल दें 60% स्टूडेंट हिंदी में पास हैं, तो तुरंत हम समझ जाएंगे हिंदी में 40% फेल है, ठीक है ना, समझ में आ गया। अगर हम बोल दें इंग्लिश में 75% पास हैं, तो इसका मतलब इंग्लिश में 25% फेल है, ये सबको कंफर्म है। I hope clear है। अगर हम बोल दें हिंदी में 40% पास है तो इसका मतलब 60% फेल है। हिंदी में अगर 75% पास है इसका मतलब 25% फेल है। वैसे इंग्लिश की बात करें या मैथ्स की बात करें, किसी की बात करें, समझ में आ गया। अब हम दो की ही बात करें, दो वेन डायग्राम है, ये टोटल हिंदी और टोटल इंग्लिश। हम बोलते हैं हिंदी में पास होने वाले छात्र इस वाले पूरे सर्कल में लिख दिया, इंग्लिश में पास होने वाले छात्र इसमें लिख दिया। अभी हिंदी और इंग्लिश लिख सकते हैं तो बहुत सारे तरीके से हो सकता है, लैंग्वेज बोलने वाले हो सकते हैं या प्ले करने वाले हो सकते हैं, बहुत सारे फॉर्म होता है। यहाँ डेटा ए, यहाँ बी, यहाँ सी मान लिया। यहाँ हमने क्या कहा, ये पास की बात कर रहे हैं, ये हिंदी में पास, ये इंग्लिश में पास। ये हिंदी में पास अगर बोल दिया जाए, आप लोग बताओ हिंदी में कितने पास है, ये सर्कल हिंदी में पास होने वाला है A plus C. English में पास की अगर हम बात करें कितना, ये सर्कल की बात करें बी प्लस सी ना, तो अच्छा ये समझ में आ गया, सर्कल पहले हो गया। अच्छा अब जो ए है सेपरेट है, इसको क्या बोलते हैं, जो दोनों में कॉमन है, यानी सी का मतलब क्या होगा, जो दोनों में पास है, यानी बोथ में पास, जो दोनों में पास है उसको क्या बोलते हैं सी, यानी सी कॉमन है, बोथ में पास को क्या बोलेंगे सी। समझ में आ रहा, बोथ में pass, pass in both subject, यानी बोथ में पास, ध्यान समझिएगा, बोथ में पास, पास इन बोथ, इसको ऐसे लिखेंगे, पास इन बोथ, दोनों में पास कितने, सी। अच्छा ए का मतलब क्या हुआ भाई, हिंदी में तो ए प्लस सी है, पूरा सर्कल है, तो ए का मतलब क्या हुआ, only pass in only, pass in only Hindi, clear. A का मतलब, बी का मतलब ओनली पास इन ओनली किस में, इंग्लिश। ये समझ में आ रहा होगा आप लोगों को। और जो ए बी सी है दोनों में पास अगर दिया गया है, जो सर्कल है, ये ध्यान समझिएगा A plus B plus C, ये क्या है, ये टोटल पास, यानी कुल पास कितने हैं, A plus B plus C, यानी कुल जोड़ दोगे ये। हाँ सी दोनों में था तो देखो अगर बात करो ए केवल हिंदी, केवल इंग्लिश और दोनों सब मिलाकर टोटल पास हो गए। अच्छा ऐसा भी हो सकता है जैसे मान लो हम बोल दें कुछ ऐसे स्टूडेंट होंगे हिंदी में पास होंगे इंग्लिश में, जो किसी में पास नहीं हुए, यानी इसका मतलब जो फेल है दोनों में जो फेल है।
तो जो फेल है उनको अगर हम एन मान लें यहाँ पे, जैसे ये पास था हिंदी में इंग्लिश में, तो टोटल पास हिंदी इंग्लिश में सब में मिलाकर इतने हुए। लेकिन कुछ ऐसे भी होंगे जो फेल होंगे, इसमें बोल दिया जाए, मान लो फेल यहाँ एन मान ले, तो अब फेल होने वाले से अगर हम डेटा को रिलेट करें, ध्यान समझिए, अगर फेल होने वाले से करें, यहां बना दे रहे हैं, फेल होने वाले से करें, ऐसे बना सकते हैं, ये सर्कल ले लें, ये फेल होने वाला इसी से अगर रिलेट करें, देखो जो एन है दोनों में जो फेल है वो यहां आ जाएगा, जो एन है ये फेल होने वाला इसी से बना रहे हैं, यहां आ जाएगा, दिखाई दे रहा होगा, फेल होने एन यहां आ जाएगा। ए का मतलब केवल हिंदी में पास, अगर दो ही सब्जेक्ट हैं केवल हिंदी में पास है, इसका मतलब वो इंग्लिश में फेल है, केवल इंग्लिश में फेल, यहां ए हो जाएगा। अगर दो सब्जेक्ट हैं केवल हिंदी में पास यानी केवल इंग्लिश में फेल। बी का मतलब ओनली इंग्लिश में पास, केवल इंग्लिश पास, यानी इसका मतलब केवल हिंदी में फेल, यहां बी, बस ये इंटरचेंज हो जाएगा। और जो ये मीन में आता दोनों में पास का मतलब यहां आ जाएगा, दोनों में फेल हो जाएगा। मतलब अगर पास से फेल होने वाला बनाते हो, ये यहां जो बीच में रहता है, यहां हमने लिख दिया फेल होने वाला, एन का मतलब टोटल फेल होने वाला, एन यानी फेल, फेल कैंडिडेट कितने हैं एन। तो दोनों फेल अगर बना रहे हैं तो यानी यहां दोनों फेल यहां आ जाएगा, और यहां पे ये ओनली हिंदी में फेल, ओनली इंग्लिश में फेल, this इतना चीजें हमें समझना है, बस देख के आप लोग आंसर बता सकते हो। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन पे आते हैं। ओके, ये ध्यान से समझिएगा, तीन वाले भी आते हैं, लेकिन फिलहाल अगर परसेंटेज की बात करो और परसेंटेज में जो क्वेश्चंस ऐसे बनते हैं उनमें ये सब नहीं देते हैं, ध्यान समझिएगा, उनमें ये सब नहीं देंगे। ओके चलिए देखिएगा, 1 मिनट, क्वेश्चन ध्यान से पढ़िए। एक सर्वेक्षण में यह पाया गया कि 69% भारतीय रोमांटिक फिल्में, 61% एक्शन फिल्में पसंद करते हैं, तो कितने प्रतिशत भारतीय दोनों प्रकार की फिल्में पसंद करते हैं बताओ। अब कह रहा है कि पाया गया भाई 69 दो फिल्में पसंद करते हैं, या ना पसंद करने वाले लोग की बात ही नहीं कर रहा, यानी सब पसंद करने वाले ही हैं। रोमांटिक फिल्में, एक्शन फिल्में, हाँ जाहिर सी बात है इंडिया में रोमांटिक फिल्में लोग ज्यादा पसंद करते हैं। ओके, और कुल कितना है 69%, देखो दिया ही गया है, यानी पूरा सर्कल ये हिंदी ये है किसका, सॉरी किसका, found that 69% like romantic movie ना, ये रोमांटिक मूवी का है, और ये 61% है एक्शन मूवी का। तो आप लोग बताओ, अगर हम ऐसे मान लीजिए ए मान लीजिए, बी मान लीजिए, सी मान लें, इसका मतलब A plus B plus C total जो है सभी फिल्में पसंद करने वाले हैं और कोई पसंद ना पसंद करता ही नहीं है। तो ए बी सी टोटल यहां पे दिस दिया है। तो हम ये कह रहा है अगर 61 की बात करो, देखो A plus C, A plus C और प्लस यहां बी प्लस सी, तो इसका सम 69 प्लस कितना 61। हम डायरेक्टली समझ जाते हैं 69 प्लस 61 का मतलब 130%, 130% हुआ। ये क्या है देखो ए बी सी हमें पूछा जा रहा, हमें ए बी और सी पूछा जा रहा है कि ए बी सी का मतलब कुल कितने दोनों प्रकार की फिल्में पसंद करते हैं, यानी कॉमन की बात नहीं, यहाँ कॉमन की बात कर रहे हैं। ABC total हमें पता कुल फिल्में पसंद करते हैं और सी पूछा जा रहा है, दोनों प्रकार का मतलब सी पूछा जा रहा है। तो ABC अगर हम बात करें, कोई भी यहाँ परसेंटेज में दिया होगा अपने आप में 100%, मतलब सारे लोग अगर सब पसंद करते हैं तो अपने आप में 100% होंगे, तो कुल 100% ये अंडरस्टूड है क्योंकि कोई पसंद करते ही नहीं, दोनों लोगों में सब यहाँ ओवरऑल पसंद करते हैं। तो अगर ये 100% मान लोगे तो सी की वैल्यू कितना हो जाएगा, 130 माइनस 100 यानी 30%। तो ये समझिएगा, जब हम बोल दें कि रोमांटिक पसंद करने वाले और एक्शन पसंद करने वाले ओवरऑल दिया गया है, टोटल दिया गया है, उनको जोड़ोगे 130 आ रहा, 100 से ज्यादा नहीं आना चाहिए क्योंकि ओवरऑल वैल्यू अपने आप में जो भी सम करते हो 100 होता है। तो जो 100 से एक्स्ट्रा होंगे वही क्या होंगे, दोनों पसंद करते हैं। अगर इसमें ये ना दिया हो कि कुछ लोग जो है कोई मूवी पसंद नहीं करते हैं, अगर ये ना दिया हो तब, तो I hope इसका आंसर कितना, 30% करेक्ट आंसर। चलिए अगला देखोगे, हाँ एक क्वेश्चन ये भी देखिएगा, हाँ बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ये बार बार क्वेश्चन इस टाइप से एग्जाम में पूछे जाते हैं, समझिए ध्यान से क्या कह रहा है। एक परीक्षा में 70% उम्मीदवार इतिहास में, 50% भूगोल में उत्तीर्ण हुए। 70% pass in history, 50% pass in geography, 20% student failed in both subject. ध्यान दीजिएगा, जब वेन डायग्राम बनाएगा जो मिडिल में वैल्यू होती है उसी से कनेक्ट करिएगा, यानी हम फेल्ड का पहले बना लें, यानी दो सब्जेक्ट हैं, यहां पे डायरेक्ट दिया है 20% बोथ सब्जेक्ट में फेल है, और किन दो सब्जेक्ट की बात की जा रही है, हिस्ट्री की बात की जा रही है और ज्योग्राफी की बात की जा रही है ना, हिस्ट्री और ज्योग्राफी की बात की जा रही है। हिस्ट्री और ज्योग्राफी हमें क्लियर है, 70% हिस्ट्री में पास होते हैं यानी 30% फेल होते हैं, ये क्लियर है भाई। फेल होने वाला दोनों में दिया गया तो हम फेल होने वाला हिस्ट्री में भी लिखेंगे, और ज्योग्राफी में 50% पास होते हैं, 50% फेल होते हैं, टोटल ज्योग्राफी में यहां लिखेंगे। दोनों में 20 हो गया, इसका सम 30 होगा, इसका मतलब केवल हिस्ट्री में कितने पास होते हैं, कितने फेल होते हैं, 10%। टोटल ज्योग्राफी में 50 है, 20 दोनों में हो गया, इसका मतलब 30% ओनली ज्योग्राफी में फेल होते हैं। तो टोटल ये फेल होने वाले दिया गया है, लेकिन हमें क्या दिया, if 500 student pass in the both subject, ध्यान समझिएगा, 500 student pass in both subject, तो ये पास नहीं फेल होने वाला दिया गया, तो ये समझना होगा कि ये फेल होने वाला दिया है और हमें क्या दिया, दोनों सब्जेक्ट में पास उतने होते हैं। तो हमने क्या कहा, 10, 20 और 30, 20 30 20 50 10 60, यानी 60 कुल फेल होते हैं, इसका मतलब 40% क्या होंगे, दोनों में पास होंगे। और अगर पास होने वाला भी बनाना होगा, देखो ये जो इससे परसेंटेज से करो चाहे इससे सही आएगा, हिस्ट्री ज्योग्राफी, यहां हम क्या करेंगे उल्टा कर देंगे, 40 यहां दोनों में पास, और ये 10 हो जाएगा, ये 30 हो जाएगा। देखो फिर से वही आएगा, 10 30 30 10 30 10 40 और 20 कितना, यहाँ 40 और सॉरी 40 और 40 कितना 80, 20 देखो ये आ गया नहीं आ गया, अपने आप आ गया। तो दोनों में बोला गया, यानी if 500 student pass in the both the subject then how many both the subject, दोनों में कितने पास हैं, करा कुल दोनों में पास है, मतलब ओनली दोनों में नहीं करा, दोनों मिलाकर कितने पास हैं। देखो 30 यहाँ सॉल्व कर लीजिए, दोनों मिलाकर कितने पास हैं, यहाँ से 40% है ना, ये समझिए 40%, नहीं दोनों की बात कर रहा ना, 500 pass in the both the subject, मतलब दोनों में, यानी कुल टोटल बोथ सब्जेक्ट बोला जाता तो फिर आप लोग क्या करते, सबको ऐड करते, 4 3 7 यानी 80 की वैल्यू निकालते, लेकिन 40% की वैल्यू दिया, दोनों में पास कितने 40%, इसकी वैल्यू आप लोग कंफर्म है कितना 500 ना, तो आप लोग सॉल्व कर लोगे। और क्या चाहिए, यही है ना, बिल्कुल सही है, नहीं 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 नहीं, उत्तीर्ण हुए इतना, तो 500 छात्र दोनों में पास हुए, हाँ सही है बिल्कुल, सॉल्व कर लीजिए। एक की वैल्यू कितना हुआ यहाँ पे 4, 1 कम 4 दुनाई 6 12.5, तो 100 की वैल्यू कितना 1250, 100 की वैल्यू कितना 1250, तो 125 और 0.5 इंटू मल्टीप्लाई कर दोगे 1250। समझ में आ गया क्या कह रहे हैं हम ये कह रहे हैं देखो ये फेल दोनों में 20 है, ये ओनली हिंदी में, इसमें हिस्ट्री में फेल, ज्योग्राफी में फेल, टोटल कितने फेल हैं 20 10 30 और 30 60, यानी 40 दोनों में पास है। जब कुल फेल होने वाले ये हैं तो 100 में से 60 40 60 घटाओगे तो 40 दोनों में पास। अगर हमें बनाना होगा तो यहाँ 40, तो केवल ज्योग्राफी में कितने पास, ओनली ज्योग्राफी में फेल का मतलब ओनली हिस्ट्री में पास, 30 10 यहाँ सॉल्व कर लो, यानी 40 की वैल्यू दिया तो इन सबकी जरूरत ही नहीं, 40 की वैल्यू दिया 100 निकाल लोगे, यानी this answer. अब बाकी ये दो क्वेश्चंस बचे हैं, सेम ऐसे क्वेश्चंस हैं, आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए और कन्वर्ट करना पास होने वाले से फेल होने वाला, स्क्रीनशॉट लीजिए, इसको सॉल्व करके आप लोग मैसेज बॉक्स में यानी कमेंट बॉक्स में दीजिएगा, डाउट होगा आंसर जरूर दीजिएगा, डाउट होगा तो हम डिस्कस करेंगे। ओके, बहुत आसान क्वेश्चन है। एक ये क्वेश्चन, दो क्वेश्चन आप लोगों को होमवर्क के लिए दे रहे हैं, दोनों एक ही टाइप क्वेश्चंस हैं, दो वेन डायग्राम के क्वेश्चंस हैं जिनको आप लोग रिलेट कर सकते हो। बोलो किसी को डाउट इसमें? हाँ, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ओके, हाँ चलिए, बाकी जो है ये तीनों क्वेश्चन थे। हम लोग नेक्स्ट सम में परसेंटेज का हमने बेसिक पूरा कंप्लीट कर दिया। बेसिक का मतलब हमने अभी तक टोटल जिनसे रिलेट हो सकते हैं क्वेश्चन डिस्कस किया। एक क्वेश्चन ये है लास्ट वाला, देखो ये 10% कमी के कारण व्यक्ति इतना रुपए में इतना लीटर अधिक खरीद सकता है, इसको हम डिस्कस करेंगे प्रॉफिट एंड लॉस में डिटेल में। अच्छा अभी फिलहाल कहिए हम ऐसे बना दे रहे हैं कि जब भी बोलेगा दूध की कीमत में 10% की कमी हुई, अंडे की कीमत में 20% बढ़ा, कुछ भी कहा जाए, और कुछ रुपए में इतना अधिक या कम खरीद सकता, कुछ नहीं करना है। सबसे पहले कितना परसेंट कमी है, 10%, ऐसे लिखो। इतने रुपए में 116 मतलब 1116 रुपए में जितने लीटर कम या ज्यादा खरीद सकता है, जितना परसेंट कमी या वृद्धि, 20 वृद्धि होती 20 बाई 100, जितने रुपए में जितनी क्वांटिटी अधिक खरीद सकता है, ऐसे लिख दो। ये जो आएगा हमेशा यहां से घटी हुई कीमत आएगी, मतलब जो कीमत में इतना कमी है, मतलब अगर कमी हो रही तो कमी वाली वैल्यू, यानी कमी हो रही तो कमी, अगर वृद्धि हो रही तो वृद्धि वाली वैल्यू आएगी। मतलब ये इनिशियल प्रारंभिक नहीं आएगा। जो भी यहाँ पे 10% कमी हो, 20% वृद्धि हो, तो कुछ रुपए में कुछ क्वांटिटी ज्यादा कम खरीद सकता है। तो आप लोग पहले 10% लिखोगे, फिर जितने रुपए में जितनी क्वांटिटी यहाँ फ्रैक्शन लिख दोगे। कैसे इसका बेसिक हम लोग एक से कैसे इसको रिलेट करते हो प्रॉफिट एंड लॉस में देखेंगे, उसका क्वेश्चन है। बाकी फिलहाल इसको सॉल्व कर सकते हो। देखो यहाँ से सॉल्व करोगे, दिस हुआ 100 से ये हुआ 62, 62 का 1 जा 62 हुआ तो कितना हुआ 62 38, यहाँ से 38 हुआ, 38 से 11 49, 496 कितना 8 दूना 16, 8 चौक 32, 8 6 48, हाँ ये 8 बार 18 रुपए, जो 18 रुपए पर लीटर है ना, इतना पर लीटर क्या होगा, ये घटी हुई कीमत है। अब घटी हुई अगर ये हो गया, मतलब हमेशा घटी हुई पर लीटर, यानी कोई वैल्यू था 10% घटने के बाद 18 रुपए पर लीटर हो गया, तो पहले कितना था तो आप लोग पता है, तो कोई 100 था 10% घटेगा तो ये 90 की वैल्यू हो जाएगी। अगर प्रारंभिक पूछता तो प्रारंभिक पूछता तो 20 रुपए पर लीटर ये हो जाता। ये फिक्स वाले क्वेश्चंस हैं, ये ऐसे याद कर लीजिए और बाकी इसका डिटेल में कैसे समझेंगे हम लोग इसको प्रॉफिट लॉस में फिर से रिलेट करेंगे, सेम यही क्वेश्चंस। तो I hope यहाँ तक आप लोग क्लियर हो गया होगा। अब हम लोग जो है नेक्स्ट सम में प्रॉफिट एंड लॉस डिस्कस करेंगे। अभी तक हमने परसेंटेज के सिर्फ कॉन्सेप्ट्स लगभग डिस्कस किए हैं, बाकी प्रैक्टिस के फॉर्म में इसके बहुत सारे क्वेश्चन हैं जो फिर से कनेक्ट करेंगे। किसी भी चारों पार्ट में कहीं भी आप लोगों को डाउट होगा तो कमेंट बॉक्स में जरूर रिप्लाई करिएगा, उसको फिर से क्लियर कर देंगे। हाँ, कन्वर्जन में हमने थोड़ा चीजें सफिक्स वाले कम डिस्कस किए, इसलिए क्योंकि आप लोग पहले 1 से लेकर 20 तक वैल्यू याद करोगे, कैसे उनको रिलेट करेंगे वो याद करोगे, तब आप लोग उसे आसानी से समझ पाओगे। क्लियर है? तो चलिए प्लीज जो भी डाउट हो कमेंट बॉक्स में जरूर कंफर्म करिएगा और ये भी कंफर्म करिएगा कि वीडियो कैसा लगा। तब तक के लिए thank you. Next topic में प्रॉफिट एंड लॉस के साथ मिलते हैं। Keep watching and sharing. Thank you.